तो वह 98 परसेंट के आसपास का क्वेश्चन भाई साहब धूम मचा दिया होगा। Is it clear ना? तो आप जान लो RACEVA ACADEMY पॉलिटेक्निक का नंबर वन है, था, रहेगा। क्यों रहेगा? आइए सॉल्यूशन दिखवाते हैं। एक बार शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों को, क्योंकि अभी देखो भौकाल क्या होता है, भौकाल टाइट अब करते हैं, ठीक है। भौकाल टाइट इसमें डेढ़ सौ मैक्सिमम नंबर्स थे, ढाई घंटे का आप लोगों को समय मिला था। ये 2022 का ओरिजिनल पेपर मैं सॉल्व करा रहा हूं, आप जरा देखो, ये किसी बच्चे का है, उम्मीद करता हूं इस बच्चे का राइट आंसर। हिंदी और इंग्लिश में दोनों हैं, किसमें कराएं आप बताओ? अंग्रेजी और हिंदी में दोनों है। पहले एक्चुअली मैं you know that मैं फिजिक्स केमिस्ट्री का टीचर हूं, तो मैं फिजिक्स केमिस्ट्री कराऊंगा, उसके बाद अशोक सर आपको मैथ का कराएंगे। तो ये मैथ मैं छोड़ता हूं, इसके बाद होगा, पहले मैं आपको करवाता हूं फिजिक्स करवा दूं केमिस्ट्री करवा दूं, जल्दी बताओ क्या करवा दूं पहले, फटाफट बता दो यार एक बार। यस गाइस, 50 क्वेश्चन आपको पता है मैथ का होता है, और होता है 50 किसका, फिजिक्स का, और 50 केमिस्ट्री का। चला कब से देख रहे हैं टुकुर टुकुर, सर कब आएंगे रे बाबू, ये रहा, हाँ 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 हाँ, इक्यावन से हम शुरू करते हैं, चलो आओ। देखो समय ढाई घंटे का पेपर है, तो मैं हम लोग भी ढाई घंटे में ही सॉल्व कराएंगे, तो शॉर्टकट में भी मैं लेके चलूंगा, तो उसका घबराना नहीं। जिनको भी डिस्कशन करना होगा RACEVA ACADEMY के टेलीग्राम में कर लेना, लेकिन फटाफट यहां पे चलेंगे। सल्फाइड आयन एस टू संयोजकता, मतलब संयोजकता इलेक्ट्रॉन की संख्या है। मैंने चेक किया, हिंदी में बहुत सारे मिस्टेक्स हैं, लेकिन अंग्रेजी एकदम परफेक्ट है। The number of valence electron in a sulphide ion S two, ये सी टाइप का पेपर है। अभी मैं बताऊं गाइस, एस टू का मान देखो, भौकाल नंबर पहला है, एस टू है ना, मतलब चलवा का किया है, दू को ले लिया, ले लिया है, करो दू को दो हमको, तो दू को जब ले लिया है, सल्फर के कितना होता है सोलह, सोलह होता है, दू को ले लिया कितना हो गया अट्ठारह। अब करो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, दो आठ आठ। पूछा है कि बैलेंस इलेक्ट्रॉन, बैलेंस जो एकदम ससुरा बहरे होता है ना, वही को हम क्या कहते हैं बैलेंस इलेक्ट्रॉन। तो बहरे कौन आइए आठ, भाई साहब मार दो, डी नंबर is right, एकदम शॉर्टकट में मजेदार हो गया। पहला ही क्वेश्चन मैच कर गया भाई साहब, कहना मत दोबारा कि सर मैच नहीं करवाते हो, पढ़वा तो देते हो, पहला ही क्वेश्चन मैच कर गया। ये गिन लेना भाई, जिन तत्वों की संयोजकता इलेक्ट्रॉन एक होती है भाई तो हमेशा धातु होंगे, ऑलवेज will be metal, ठीक है, ऑलवेज। दो क्वेश्चन मैच कराया, तीसरा देख लेना। तीसरा क्वेश्चन क्या होता है, इनमें से कौन सा आयनिक यौगिक, आयंस होंगे तो आयनिक यौगिक होगा, आपको नजर आ रहा होगा, ये भी मैच करेगा, CO2 नहीं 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 नहीं, के सी एल, के सी एल, के देखो के प्लस सी एल माइनस, आयंस है कि नहीं, इनसे बना आयनिक होगी। तीसरा क्वेश्चन लगातार मैच कर गया।
अरे भाई साहब ऐसे होता है, RACEVA ACADEMY वालों ऐसा करवाओगे यार, लगभग क्वेश्चन मैच करवाओगे क्या भाई साहब? मेहनत मेहनत किया हम लोगों ने साल भर तुम्हारे लिए। ध्रुवीय सहसंयोजक बंधन पूछेगा, आँख मूंद के अगर ये सब ऑप्शन है तो एच टू ओ है तो मार देना, आँख मूंद के मैंने बोला था मार देना, ठीक है, आँख मूंद कर, आँख मूंद कर मार देना, एच टू ओ देख लो भाई, कहना मत दोबारा कि मैच नहीं किया, एच टू ओ आँख मूंद कैसे खचा मार देना, एच टू ओ हो गया। अभी देखो ये पांच क्वेश्चन मैच किया, छठवां देखो कह रहा है कार्बनिक यौगिक का समूह कौन है? कसाई जी ने संत प्रभा को पीटा, काहे पीटा ये हमको तो पता नहीं है। कसाई जी ने संत प्रभा को पीटा, काहे पीटा हमको नहीं पता है भाई। कार्बन चौदह, चौदह वाले में होता है, समूह नंबर फोर्टीन, ऐसे मैच होता है, समूह नंबर फोर्टीन। भाई साहब मजा आ गया, लगातार छठवां क्वेश्चन मैच किया अभी तक। देखो निम्नलिखित में से किसकी संयोजी इलेक्ट्रॉन की संख्या जो होती है मैक्सिमम, बहुत आसान है, किसके बैलेंस सबसे बाहरी कक्षक में किसका सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन है भाई साहब। देखो ये सोडियम है एक होगा, ये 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 सोडियम है एक होगा, एल्युमिनियम है तीन होगा, सिलिकॉन मतलब आपका चार, ये फास्फोरस पांच। तो गाइस ये भी देखो मैंने क्या लिखा था, सॉरी फॉर that. अभी देखना भाई साहब ये भौकाल है, भौकाल है, भौकाल क्या है, भूचाल आने वाला है। मैंने कहा एक तीन चार पांच, किसका ज्यादा है बताओ, किसका ज्यादा है गाइस? अरे चला बता फटाफट, केकरा ज्यादा, हमार की तहार? क्या बहुत बढ़िया, वाह, हाँ नेट नेट नेट, अरे बहुत जल्द, हाँ चलो क्या आ गया आंसर सर पीत भाई साहब सतवा हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखना, अगला क्वेश्चन देखो आसानी से लगा लोगे। अभी देखो इनमें से किस तत्व की परमाणु त्रिज्या, परमाणु त्रिज्या मतलब केकरा पेट सबसे बड़ा है, कौन ज्यादा रख सकता है, तो परमाणु त्रिज्या देखो सोडियम, सोडियम का ग्यारह है परमाणु क्रमांक ना, पहले बात देखो अभी कैसे पता लगाते हैं त्रिज्या, त्रिज्या ग्यारह, एमजी का बारह, कैल्शियम का बीस, ये पोटेशियम उन्नीस। सबसे बड़ा कौन है? कैल्शियम है, तो त्रिज्या भी तो इसी की बड़ा होगी ना यार। सबसे बड़ा है कौन? कैल्शियम है, तो त्रिज्या भी सबसे बड़ा इसी का हो गया यार। दिमाग का यूज ही नहीं करना है भाई साहब। जिस जिस बच्चे ने RACEVA ACADEMY में अपना आधार कार्ड लिंक कराया था उसका पेपर तो भाई एकदम कतई जहर गया होगा भाई साहब। आठवां क्वेश्चन मैच किया, एल्केन का सूत्र भाई आंख मूंद कैसे लिखो, H two N plus two, आंख मूंद के एल्केन, एल्कीन, एल्काइन सब पढ़ा दिए थे, मालिक मालकिन मलिकाइन सब पढ़ाए थे, ठीक है, याद है एकदम आंख मूंद के मारो, कौन सा होगा फिफ्टी नाइन का आंख मूंदो और मार दो। हाँ एकदम मुआ दो भाई साहब। अरे ये होगा, बहुत सही चला, नौ क्वेश्चन मैच किया लगातार। देख भाई हम ये नहीं करे कि हम हंड्रेड परसेंट मैच, हम नाइन्टी एट तक जाते हैं, नाइन्टी सेवन सब नहीं, ए, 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 सब मैच करते, ऐसा कुछ नहीं भाई, ये सब फेंकने वाली बातें नहीं। एल्डिहाइड, एल्डिहाइड भाई लगा दो सी एच ओ चाचा जी को, हाँ C H O, C double O H, नहीं ना C H O, aldehyde C H O के चला दस क्वेश्चन ले भाई, हम गिनते रहेंगे तुम गिनते रहना। सी एच ओ एल्किन माना जाता है ओलिफिन, एल्किन माना जाता है ओलिफिन। और इकसठ नंबर देखो, एल्किन माना जाता है गाइस ओलिफिन। पॉलिटेक्निक का तैयारी करना है तो प्ले स्टोर से भाई सिर्फ और सिर्फ एक ही नाम, RACEVA ACADEMY, RACEVA ACADEMY एक ही नाम, प्ले स्टोर से डाउनलोड करो और तैयारी करो, जबरदस्त सिलेक्शन आपका होगा पक्का। सर आपका एक एक क्वेश्चन डिट्टो मैच कर रहा सर, मजा आ रहा है भाई। क्या ओलिफिन इज राइट आंसर लिख लिया क्या? हाँ बी। अब अगला कह रहा है, अरे बा-, ग्यारह क्वेश्चन हो गया, बारह कह रहा है इनमें से कौन है एल्युमिनियम का अयस्क? एल्युमिनियम बॉक्साइट, एल्युमिनियम बॉक्साइट। हाँ अभी देखो इनमें से कौन एल्युमिनियम का अयस्क है? बॉक्साइट। हाँ बिल्कुल बॉक्साइट बारह को हो गया कि नहीं, गिन लो बॉक्साइट। अभी ये वाला क्वेश्चन क्या अंग्रेजी में पढ़ लो हिंदी में, कह रहा है एक एलिमेंट ऑक्सीजन से प्रतिक्रिया कर एक यौगिक देता है जिसका द्रव, द्रव, द्रवणांक, मतलब उसको कहते हैं, आपको बता दें कि हाँ मेल्टिंग पॉइंट, मेल्टिंग पॉइंट का नाम सुना होगा, मेल्टिंग पॉइंट होता है और जल में घुलनशील है तत्व कौन सा है? भाई साहब सिंपल सा बात समझिएगा हमारा, ठीक है। इसमें ये पूछा है आखिर में इसका जो है मेल्टिंग पॉइंट दे रखा है, ठीक है। हाँ आप देखो इसमें से घुलनशील तत्व जो है, मतलब ऐसा जिसका मेल्ट, फ्री, जिसका आपका मेल्टिंग पॉइंट कंपाउंड का हो और वो जल में भी क्या हो, घुलनशील हो, सिर्फ एक ही है calcium. A is right answer, A is right answer, calcium is very very right answer, एकदम टिक मार लेना तिरसठ number calcium. Okay guys, how is the जोश गाइस? इनमें से कौन सा समूह विस्थापन प्रक्रिया देता है? सिर्फ और सिर्फ एजीएन, सिल्वर नाइट्रेट विथ तांबा, तांबा सिल्वर नाइट्रेट और तांबा, ठीक है, सिल्वर नाइट्रेट और तांबा। अगला देखो, एक यौगिक जिसका आणविक सूत्र समान परंतु संरचना सूत्र अलग। अभी एक क्वेश्चन कुछ दिन पहले मैंने कराया था आइसोमेरिज्म का। आइसोमेरिज्म आपको याद होगा कि गाइस क्या कराया था, मैंने कहा था इसमें लिखा रहेगा अणुसूत्र समान, अणुसूत्र लगेगा चारों वो कार्बन है, लेकिन जब संरचना, जब उसका घर द्वार बनाओगे, जब घर द्वार बनाएगा चेला तो सेम होगा। Isomerism is very very right, एकदम लिख लो भाई, ditto same to same, same to same. हल्ला करने से कुछ नहीं होता है, रियलिटी में कुछ जिंदगी और ही होती है। इसका तो आसानी से बना लिया होगा आईयूपीएसी ने, C S three O C two H five का कौन कौन बना लिया इसका, कितने लोग बनाए इसका? हाँ करेक्ट आईयूपीएसी ने, जल्दी बताओ किन किन बच्चों ने C S three C double O H, C S three O C two H five, इसका किन किन बच्चों ने बना लिया था भाई? एक बार हाथ उठाओ यार। यस, क्या बात है मेरे दोस्त, methoxy ethane is very very right answer. अगला देखो, बनाया तो गजब तुम लोगों ने। यौगिक जो एक सील अपक्रिया में भाग लेता है वह है ऑप्शन नंबर ए जो होगा वह राइट होगा, ऑप्शन नंबर ए। हाँ, समायोता हिंदी में कहते हैं, अंग्रेजी में आइसोमेरिज्म कहते हैं, ठीक है, अंग्रेजी में आइसोमेरिज्म कहते हैं। H C triple bond C single bond H is very very right answer. अब देख भाई, इनमें से विनेगर, विनेगर नहीं जानते हो, आंख मूंद के मार भैया, अगर RACEVA ACADEMY से पढ़ा है तो तगड़ा मारना आंख मूंद से। इनमें से विनेगर है, पूरी तैयारी के लिए नंबर्स पे संपर्क करिए, छियानवे इक्कीस चौरानवे अस्सी पच्चीस, ठीक है, छियानवे अट्ठाईस डबल जीरो सैतालीस जीरो आठ। जल्दी से बताइए विनेगर क्या होता है? Vinegar, vinegar, vinegar C H three C double O H. अभी टाइम नहीं है, पूरा समझाते तुमको। C H three C double O H क्या होगा? ये विनेगर होगा। शेयर कर देना भाई। अब देखो ये हो गया विनेगर। अगला, साबुन एल्कलाइन हाइड्रोलाइसिस द्वारा बनाया जाता है। इसने कुछ कहा, आपने कुछ समझा। एक बार अंग्रेजी में भी देखते हैं। सोप्स, बड़ा आसान है अंग्रेजी इसका। Soaps are prepared by alkaline hydrolysis. क्या ईस्टर होते हैं? वो सारे के सारे ईस्टर्स होते हैं कि नहीं? अभी बताओ, ईस्टर्स होते, अरे कार्बोक्सिलिक मत जा भाई, ईस्टर। हाँ, इसका जो कह रहा है soaps are prepared by alkaline, alkaline hydrolysis of esters, सही है, बहुत बढ़िया, वेल डन। अभी देखो ये कह रहा है हिंदी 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 हिंदी, किस स्रोत, एक दिन याद करो, कोई चिलवा याद करो हमारा सच में। भाई कुआं वाला क्वेश्चन कराए थे कि नहीं? सच सच्ची सच्ची बताना, और झूठ नहीं बोलना, सच बोलना।
जल्दी बताओ, किस स्रोत से प्राप्त जल सबसे ज्यादा शुद्ध होता है? मैंने बताया था कुआं से। वर्षा में चले गए जी सब लोग। सी वाले पे आज ज्यादा आंसर आ रहा होगा, सी। देखो बुक में बहुत कम मिलेगा ये क्वेश्चन, बुक में मुश्किल से मिलेगा, ठीक है, बुक में, हाँ यस सर समझ में आ रहा, बहुत बढ़िया। तो कुआं मैंने बताया था। रे हाथ उठाओ, पहले जोन जोन दिन क्लासे में था, चलो हाथ उठाओ। यस सर, इनोसेंट लड़की कोई हम थे सर, याद आ रहा है सर, वाह मेरे दोस्त, मैच कोई से ना चला, झूठ ना ना बोल रहे हैं, फर्जी मास्टर नहीं ना है। यस कराए थे सर बहुत पहले। तो डेली क्लास लो, प्रिपरेशन, जो बच्चा सिलेक्शन पाता है वो एक को क्लास मिस नहीं करता। कौन एक क्लास से मास्टरवा के क्वेश्चन मैच कर जाए, चार दिन पढ़ाने से थोड़ी ना होता है सिलेक्शन। सिलेक्शन वाले बच्चे पूरे ईयर पढ़ते रहते हैं भाई। अन-, अभी आप ये देखो, अभी क्या करते हैं, अगला क्वेश्चन 71, चलो भाई 71 कह रहा है साबुन निर्माण प्रक्रिया में बाई प्रोडक्ट कौन सा मिलता है? सीधा याद होगा आपको, बाई प्रोडक्ट जानते हो ना, बाई प्रोडक्ट, ठीक है, ग्लिसरॉल मिलता है। ग्लिसरॉल क्या होता है? बाई प्रोडक्ट मिलता है, यानी answer B is very very right. Hydrocarbon क्या है? कार्बन और हाइड्रोजन से बने होते हैं। हाइड्रोकार्बन जो होता है, हाँ, कार्बन और हाइड्रोजन से बने होते हैं, बिल्कुल हाइड्रोकार्बन। ओके, बहुत बढ़िया, एकदम राइट आंसर देते रहो। बी ग्लिसरॉल तो हो गया, बहुत अच्छा। अब इतना पढ़ने के बाद अगर कोनो चेला कह रहा है, अगर वो क्वालिफाई नहीं कर पा, मतलब वो सही से नहीं पढ़ा। अगर क्वालिफाई बंदा होगा तो किया होगा इसको, बिल्कुल। अगला देख भाई, इनमें से कौन यौगिक जलीयकरण द्वारा एसिटिलीन गैस देता है? कैल्शियम कार्बाइड। सिर्फ एक और एक यौगिक है, calcium carbide. Calcium carbide CaC2 is very very right answer. Acetylene IUPAC नामकरण है किसका? एथाइन का, याद रखना एथाइन का आईयूपीएसी नाम है गाइस। एथाइन का, एथाइन का जो है अभी पढ़ा होगा, एथाइन का आईयूपीएसी नाम गाइस, ठीक है। अभी देखो, अभी अगला एल्युमिनियम कार्बाइड के जलीकरण से क्या होता है? एल्युमिनियम, एल्युमिनियम कार्बाइड जो होता है हमारा, अगर एल्युमिनियम कार्बाइड की बात करें तो इसके जलीकरण से कौन सा गैस बनता है? जब एल्युमिनियम कार्बाइड का तुम जलीकरण करेगा तो गाइस सीधा सीधा मीथेन गैस बनेगा। एक बच्चे ने ब्यूटेन लगाया था, वो गलत हो जाएगा। यस, सीधा सीधा खुशबू कुशवाहा ने सही आंसर दिया, वेरी गुड, बहुत बढ़िया भाई साहब, तुम्हारा भी नंबर आने वाला है।
ठीक है, एकदम methane is very very right answer. अगला देख भाई, अगला क्या करते हैं ना मेरे दोस्त, अगला क्वेश्चन जो है वह NaCl का रवा बना होता है Na plus Cl minus ion से। किससे बना होता है? यस, इनोसेंट लड़की का हमको सब आ रहा है सर, बहुत बढ़िया इनोसेंट। ये NaCl का रवा बना होता है गाइस, किससे बना होता है रवा? जल्दी बताओ, हाँ मैं सुनना चाहता हूं तुमसे। सब बी पे जा रहा हूं, Na plus और Cl minus ions के द्वारा, मतलब B is very very right answer. 78 करे भाई, हलवा क्वेश्चन इतना बार कराए होंगे, इतना बार। किसी वस्तु का तापमान इतना केल्विन है तो सेल्सियस में क्या होगा भाई? देख भाई, केल्विन प्लस, ठीक है, देखो सेल्सियस में अगर मान निकालना है सिंपल सा, आ, अभी देखो 273 वैल्यू होती है, 273 में से केल्विन की घटा दो सेल्सियस मिल जाएगा। अभी क्या हो रहा है दोस्तों, केल्विन 268 दिया है, माइनस दो सौ तिहत्तर घटा दो, नॉर्मल आंसर आपका आ जाएगा माइनस पांच डिग्री सेल्सियस। ठीक है, माइनस पांच is very very right. आराम से यार, सेल्सियस को अगर केल्विन, अब इसी को माइनस पांच को, माइनस पांच को केल्विन बदलना है, दो सौ तिहत्तर जोड़ दो, केल्विन में बदल गया। यही फार्मूला ही होता है, डिग्री सेल्सियस प्लस दो सौ तिहत्तर बटे बराबर के बराबर के, यही राइट आंसर होता है। इस पे बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं। एक बार हंसने वाला इमोजीज ले भेज दो यार गाइस, एक बार इमोजीज भेज दो भैया। हाँ पेटीएम भैया क्वेश्चन को लूट लो। आया था, आया कि नहीं बताओ, कितनी बार मैंने इसको कराया। और क्लास में बोला था कि आएगा आएगा, और कुछ हो चाहे ना हो, आना तो तय है। करा अवस्था परिवर्तन में किसी पदार्थ द्वारा अवशोषित की गई अवस्था, जब स्टेट चेंजेज होते हैं, वाह मेरे दोस्त, जब स्टेट चेंज होता है तो लेटेंट हीट में चेंज होता है, तो जो एनर्जी होती है वह लेटेंट हीट गुप्त उष्मा के द्वारा अवशोषित कर ली गई। ठीक है, गुप्त उष्मा के द्वारा, मतलब बी is very very पक्का मैच कर रहा है, डिट्टो 80% कर रहा है। ग्रीष्म काल में घड़ा में रखा अगर पानी, पानी ठंडा हो जाता है, किस कारण? तो एक ही ऑप्शन वाष्पोत्सर्जन द्वारा। थोड़ा समय की प्र-, मतलब पाबंदी है, बढ़िया से इसको समझाते हैं कैसे घड़ा से वाष्पोत्सर्जन होता है, कैसे घड़ा से, घड़ा है हमारा, कैसे, अ, घड़ा जो है किस प्रकार से घड़ा के द्वारा वाष्पोत्सर्जन होता है और पनिया इसमें रखा जाता है, तो इवेपोरेशन कहते हैं, इवेपोरेशन क्या कहते हैं गाइस, इवेपोरेशन कहते हैं। अगला देखो, अगला बात करते हैं क्वेश्चन की। ओ बहुत इजी, क्या बात है रसगुल्लो। अभी फिर से वही क्वेश्चन जो मैंने कई बार बताए हैं। पच्चीस डिग्री को बदलना है दो सौ तिहत्तर जोड़ दो, अट्ठाईस को बदलना है दो सौ तिहत्तर जोड़ दो, छाछठ को बदलना है दो सौ तिहत्तर जोड़ो। आ, पांच तीन आठ ऊपर लिख देता हूं, आठ दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? हाँ, आठ एंड सात दो नौ, दो सौ अंठानवे, दो सौ अंठानवे एम ए है, एम ए है, एम ए भाई ऐसे ही गलत हो गया। अब अड़तीस, आठ तीन ग्यारह, सात तीन दस, एक ग्यारह, दो एक तीन, तीन सौ ग्यारह, तीन सौ ग्यारह एम में नहीं है, यो गलत है, हाई वाला सही है, यही वाला सही है। इसमें देखो छह तीन नौ, सात तीन दस, एक ग्यारह, छह तीन नौ, छह छह बारह, एक तेरह, तेरह दो एक तीन, तीन सौ उनतालीस। किन किन बच्चों का, किन किन बच्चों का ऑप्शन नंबर ए आया है? इतना आसान, करना कुछ नहीं है। सेल्सियस वैल्यू दिया है, दो सौ तिहत्तर जोड़ोगे केल्विन में आंसर आ जाएगा। एकदम हंड्रेड परसेंट मैच किया हुआ क्वेश्चन है कि नहीं है? आया कि नहीं तुम लोग का पहले ये बताओ, समझे? अरे भाई ये तो तुम लोग के लिए हलवा वाला क्वेश्चन है, ऐसे यूं यूं चुटकियों में कर दोगे। अब कह रहा है इनमें से कौन तत्व नहीं है भाई? ग्रेफाइट, जर्मेनियम, सिलिकॉन, सिलिका, बालू तत्व है ना, ना ना, बालू जो है वो तत्व नहीं है। Option number C right answer. बताओ इतना आसानी से क्वेश्चन कर पा रहे हो क्योंकि RACEVA ACADEMY ने आपके साथ पूरे साल मेहनत की है, क्योंकि RACEVA ACADEMY ने आपके साथ पूरे साल मेहनत की है गाइस, ठीक है। सी ऑप्शन राइट। इनमें से कौन मेटलाइड नहीं है भाई? बोरान, सिलिकॉन, गैलियम, जर्मेनियम। देखो कसाई जी ने संत प्रभा को पीटा, बैल गए इंडियन टाली में। कह रहा मेटलाइड नहीं है, तो आप बताओ जरा एक बार मुझे, मेटलाइड आखिर में कौन नहीं है? सभी लोग बताओ मुझे। मेटलाइड मतलब जानते हो, बीच वाला धातु और अधातु के बीच वाला। अब हिंट दे दिए हैं, जल्दी बताओ। बी सिलिकॉन तो कब्बो नहीं होगा जी ना, कब्बो नहीं होगा सिलिकॉन, कैसे कह दोगे ये बताओ। हाँ एक लड़का बोरान पे आया, बहुत अच्छा, एक लड़का बोरान पे आया है भाई, ये ये तो एकदम ऐसा ही नहीं है। हाँ ठीक है, बहुत बढ़िया, वाह। ए पे जर्मेनियम नहीं, नहीं नहीं, उस पे मत जाओ भाई, सही जा रहे थे बोरान पे। ओके गाइस चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला कह रहा है चौरासी नंबर, इनमें से कौन यौगिक है? सीओ, एनओ, सी जीरो, ये पता नहीं क्या लिखा ससुरा, ये कौन सा मतलब सिंबल है? हाँ, एक से अधिक इनमें यौगिक है, बताओ। अंग्रेजी में भी देखो, फॉलोइंग कंपाउंड्स, कौन सा कंपाउंड से बताओ? सर डी होगा, एक से अधिक। एक लड़के ने कहा है हाँ डी होगा, एक लड़के ने कहा गाइस डी, सीओ तो होगा, ठीक है, गौरा डी होगा। ये क्या लिखा हमको ही नहीं समझ में आ रहा है, तुमको आ रहा है तो बताओ। सी नॉट लिखा है क्या? सीओ तो सही है, सीओ तो करेक्ट है, इसमें मैं कुछ नहीं कहूँगा क्योंकि सीओ जो है वो करेक्ट है, ठीक है। ओके चलो नेक्स्ट देखो, अगला कह रहा है इनमें से कौन जो है विद्युत का अच्छा सुचालक और कुचालक है? भाई विद्युत का अच्छा सुचालक और कुचालक की बात कर रहा है, सुचालक भी है तो ये जर्मेनियम होगा, ये आपका जो है ये जर्मेनियम होगा, जर्मेनियम सेमीकंडक्टर है, क्या है? सेमीकंडक्टर है, इसलिए सुचालक कुचालक दोनों बन जाता बड़ी अच्छे से। सेमीकंडक्टर जो होता है कंडक्टर और इंसुलेटर के बीच का होता है, कंडक्टर और इंसुलेटर का बीच का होता है। अगला देखो भाई छियासी नंबर, इनमें से कौन एक रासायनिक परिवर्तन नहीं है? दही का बनना तो है भैया, हाँ केले का पकना भी है, का पकल केला के तू कच्चा कर देगा ना। अब एक बचा नेप्थलीन का ऊर्ध्वपातन, नेप्थलीन का ऊर्ध्वपातन, जंग लगना भी है भाई, नेप्थलीन का ऊर्ध्वपातन जो है, यस क्या बात है, सी पे आ गए सब लोग, धड़ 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 आंसर आ रहा है सी, वाह मेरे शेरो, बहुत बढ़िया, वेरी गुड, बहुत अच्छा। नेप्थलीन का ऊर्ध्वपातन, इनमें से कौन सस्पेंशन हो सकता है? भाई सस्पेंशन के लिए सीधे सीधे milk of magnesia is very very right answer. क्या मिल्क ऑफ मैग्नीशिया, कितने लोगों ने सही करके आया है मिल्क ऑफ मैग्नीशिया? कितने बच्चों ने सही किया है मिल्क ऑफ मैग्नीशिया? जल्दी बताओ कितने लोगों ने बी ऑप्शन सही किया इसका सस्पेंशन में? यस, कितने लोग? सब लोगों ने, वाह लगता है भाई तुम पढ़ लिए हो। हाँ चलो अगला देखो, अगला क्या करते हैं गाइस, फिगर आउट करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। इनमें से कौन ठोस में ठोस का घोल है? देख भाई, पिताजी का नाम सुने, पिताजी से आशीर्वाद लिए होगे, पिताजी, पिताजी से आशीर्वाद लिया होगा। पीतल और तांबा, पीतल और तांबा जो होता है यही होते हैं पिताजी। देखो ठो-, पीतल भी ठोसे है, तांबा भी ठोसे हैं, तो पीत से पीतल होता है, अरे सॉरी सॉरी, तांबा और जस्ता होता है ना, तांबा और जस्ता से बना, पीतल जो है तांबा और जस्ता से बना। पिताजी का मतलब यही होता है, पीतल का मतलब ब्रास होता है, ये तांबा भी ठोस है, सॉलिड है, जस्ता भी ठोस, तो तांबा वही सही सही आंसर हो जाएगा। तांबा जो ऐसे भी करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी B is very very match किया कि नहीं मैच किया बता चला, मैच किया ना, बहुत बढ़िया। मजा आ रहा है कि नहीं भाई? ना ना रोटी पे मत मारो भाई, इनोसेंट लड़की कहाँ रोटी पे मार रही हो, ऐसा मत करो। देखो आपका कोई भी भाई बहन रिश्तेदार तैयारी करना चाहता है तो बताओ, ये पॉलिटेक्निक की तैयारी RACEVA ACADEMY के द्वारा मात्र दो सौ निन्यानवे रुपए में कराई जा रही है। यानी इंडिया का नंबर वन पॉलिटेक्निक चैनल तैयारी करवा रहा है मात्र मात्र दो सौ निन्यानवे में। क्या करवा? दो सौ निन्यानवे में, ठीक है। अभी अगला देखो भाई, अगला क्या करते हैं, अगला वाला देखो, इनमें से कौन चीनी की घुलनशीलता पच्चीस डिग्री सेल्सियस पर बतलाता है? देखो भाई, बीस डिग्री पर दो सौ तीन दशमलव कुछ ग्राम होता है इसका, अब पच्चीस पर दो सौ चार is very very right answer, ठीक है। पच्चीस पे क्या होगा, दो सौ चार राइट आंसर होगा। वाह, हाँ नीरज लाने देता है। मानसी काहे उनको चिढ़ा रही हो, हाँ जाने दो बेचारे को। ओके बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नाइंटी क्वेश्चन पहुँचने वाले हैं। इनमें से कौन भौतिक परिवर्तन है? सीधा सीधा जानते हो, लोहा का पिघलना, लोहे में जंग लगना, लोहा के छड़ को मोड़ना, एक से अधिक। देखो भाई इसमें कौन है, सच बताओ। पिघलना है, लोहा को पिघला सकते हैं, लोहा में फिर से लो, उससे लोहा बना सकते हैं, ठीक है। आप लोहे में जंग लगना ये तो नहीं है भाई, इसको तो नहीं माने। लोहे छड़ को मोड़ के फिर सही कर सकते हैं सीधा, मतलब एक से अधिक तो ऑप्शन सही है इसमें। ये हो सकता है ना, शिवशंकर जायसवाल ने डी आंसर दिया है, इसमें जो है एक से अधिक आंसर सही हो रहा, किसका किसका एक से अधिक आंसर। सी तो ठीक है, ए पे तुम लोग कंसीडर करो जरा थोड़ा सा। लोहे को पिघला रहे हैं, अब बताओ एक से अधिक है क्या आंसर इसमें? भाई एक बार कंसीडर करना तुम्हारे लिए है, स्पेशली तुम्हारे लिए है, एक बार कंसीडर करना, जाके दिमाग लगाना, विचार करना क्या क्या हो सकता है। अगला देखो, द्रव्यमान संरक्षण का इतना इजी लेवासियर, लेवासियर दिया होगा। देखो सी ऑप्शन बताओ जल्दी, द्रव्यमान संरक्षण का सिद्धांत किसने दिया था गाइस? द्रव्यमान संरक्षण का। इसके बाद अभी आ, फिजिक्स होगा, फिर उसके बाद मैथ का भी सॉल्यूशन होगा। एक बार बता दो भाई। Yes sir, sir you are very smart man, yes I am no, yes yes guys, बहुत बहुत thank you. क्या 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 हाल क्या है दिलों का ना पूछो सनम, क्वेश्चन का आना गजब ढा गया। गुरुजी आप ऐसे पढ़ाइए कि क्वेश्चन लालीपॉप लग रहा है। सी होगा लेवाजियर यार एकदम आसान है भाई, कसम से तीनों चार बार पढ़ाए होंगे इसको, तीन चार बार पढ़ाए होंगे। जल में ऑक्सीजन और हाइड्रोजन का अनुपात है, ये गलत क्वेश्चन है, तो गलत जब लगेगा तो हम अंग्रेजी में आएगा। अब कह रहा है in water the proportion of oxygen and hydrogen by mass कितना होता है, तो मॉस के द्वारा, मॉस वहाँ नहीं दिया था बाई मॉस ना। अब देखो एच टू ओ होता है, हाइड्रोजन का मॉस दो हो जाएगा, ऑक्सीजन का सोलह, दो आठ सोलह, वन रेशियो आठ। देखो खटाक से आ गया वन रेशियो आठ, सबका आ रहा है। रे भाई इतना इजी क्वेश्चन, अगर तुम मेरा चेला है तो मुआ दिया होगा इसको, मुआ दिया होगा तुम उसको, ठीक है। क्या हुआ वन रेशियो आठ। देख भाई प-, बानवे क्वेश्चन, मतलब हम बयालीस क्वेश्चन अभी तक करा चुके हैं, सोचो बयालीस को। अगला कह रहा है बारह ग्राम मैग्नीशियम है, ध्यान देना क्या कह रहा है कि बारह ग्राम जो है मैग्नीशियम है, ठीक है चला, बारह ग्राम क्या है मैग्नीशियम है, और सोलह ग्राम सल्फर है। अब बारह ग्राम मैग्नीशियम सोलह ग्राम सल्फर, मोल का अनुपात पूछा है, मोल का अनुपात आता है कि नहीं बताओ तुम लोग। नंबर ऑफ मोल, हाँ नंबर देखो फार्मूला, नंबर ऑफ मोल बराबर, नंबर ऑफ मोल बराबर, आ, गिवन मॉस, गिवन मास जो दिया है, अब बटे में, बटे में तुम्हारा एटॉमिक मॉस, एटॉमिक मॉस, ठीक है, एटॉमिक मॉस। तो पहले तुम, तुम मैग्नीशियम के निकालो, मैग्नीशियम के लिए गिवन मास कितना है बारह ग्राम, और इसका होता है चौबीस, तो बारह दूना चौबीस, एक बटा दो आ गया, सही है सर। अभी तुम, अ, सल्फर का निकालो, सोलह दिया है, ऐसे इसका बत्तीस होता है, सोलह दूना बत्तीस, एक बटा दो। अगर यहाँ पे एमजी का मोल, एमजी मोल रेशियो और सल्फर मोल, देखो एक बटा दो रेशियो एक बटा दो, यानी वन रेशियो वन आ गया। कितना रे इजी है, चलो है कितना इजी है। गिवन मॉस बटा एटॉमिक मॉस, मोल बराबर होता है गिवन मॉस बटा एटॉमिक मॉस होता है।
सही है? अरे समझ में आ गया कि नहीं? अभी हो गया ना? अभी आगे देखो, वन रेशियो वन, इनमें से किसकी परमाणु की संख्या महत्तम होती है? भाई इसमें आंख मूंद के सी एच ओ फोर मार देना, अठारह सी एच ओ फोर परमाणु की संख्या दो एक तीन दो, दो एक तीन चार एक पांच गो है यहाँ पे, एकदम अट्ठारह में एस सी एच ओ फोर मार देना। परमाणु होता है उदासीन होता है, परमाणु जो होता है विद्युत उदासीन होता है कि उस समय उसमें कोई निगेटिव आयन कोई पॉजिटिव आयन नहीं होता है, इसलिए जो परमाणु है वो क्या है, विद्युत उदासीन है। कितना इजी। सोडियम का सही इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, सोडियम का परमाणु क्रमांक ग्यारह होता है, क्लियर है? सोडियम का परमाणु क्रमांक ग्यारह, दो आठ एक कहाँ है, इधर देख चेला, दो आठ एक मैच कर रहा है कि नहीं कर रहा भाई? अभी तक देखा, ओ मजा आ गया, मजा आ गया। परमाणु का प्रथम मॉडल किसने दिया था? थॉमसन। परमाणु का प्रथम मॉडल किसने दिया था? 97 चेला बता भाई। आ, सर सी जे जे थॉमसन ने। Thomson is right answer. Electron का आविष्कार, ईंटा पर नाचे मोर, क्या बताए थे, याद है? बताए थे ईंटा पर नाचे मोर, कौन पूछ सकता है, ठीक है। ये देख भाई, ईंटा मतलब इलेक्ट्रॉन, टी मतलब टॉमसन, मार दे भाई खटाक। परमा पर, अ, प्रोटॉन रदरफोर्ड, न्यूट्रॉन चैडविक। भाई जब थियरी से क्वेश्चन आए हैं यार, मैं देख रहा हूं हर साल थियरी से जो है क्वेश्चन बनते ही जा रहे हैं। थियरी पढ़ोगे पे तभी मजा आएगा भाई, theory is very very important. अगला कह रहा है देखो, अगला क्वेश्चन क्या कहा है, वैसे तत्व जिनकी परमाणु संख्या समान परंतु द्रव्यमान संख्या अलग अलग होती है, नाम सुना होगा समस्थानिक, सुना है कि नहीं? समस्थानिक को अंग्रेजी में क्या कहते हैं? जैसे छह सी बारह, ठीक है, छह सी पंद्रह, चौदह था, हाँ, ये दोनों क्या है, परमाणु क्रमांक बराबर है लेकिन परमाणु भार अलग अलग है, इसको कहते हैं समस्थानिक, यानी आइसोटॉप्स is right answer. अंग्रेजी में दे दिया बस, और क्या अंग्रेजी में दे दिया आइसोटॉप्स। अगला बाबू सोना लोग सौ नंबर क्वेश्चन, ओहो हाल क्या है दिलों का ना पूछो, ए बी सी डी दिया बारह। भाई साहब कह रहा कौन जो है कटायन नहीं बना सकता है, तो बारह तेरह भी बनाएगा, तीन भी बनाएगा, पंद्रह।
पंद्रह देख रहे हो, पंद्रह का अगर कॉन्फ़िगरेशन करेंगे दो आठ पांच, यह क्या कर सकता है, इसको पांच रुपया देने में किसी को परेशानी होगी। अगर ऑक्टेट प्राप्त करना है तो तीन रुपया ले सकता है, मतलब तीन निगेटिव इस पे आ सकता है, सी वाले पर तीन गो निगेटिव। तो देखो ये क्या बना, एनायन बना रहा है, ऋणायन, एनायन बना रहा है, ठीक है, ऋणायन। जबकि बारह तेरह, बारह जो मैग्नीशियम है ये दो इलेक्ट्रॉन त्याग सकता है, एल्युमिनियम तेरह है ये भी तीन गो इलेक्ट्रॉन त्याग सकता है, तीन वाला तो त्याग ही सकता है, मतलब ये, ये, ये तो कटायन बनाएंगे, बट भाई साहब सी वाला कटायन नहीं बनाएगा, ये एनायन बनाएगा। इनोसेंट लड़की, हमें ढाई घंटे के अंदर सॉल्व कराना, कुछ सोचा करो आप, हमें ढाई घंटे के अंदर सॉल्व कराना है, नहीं तुम ही कहोगे मास्टर में खूब टाइम ले ले रहा है, ठीक है, इसीलिए तो देखो ये पंद्रह जो है solve, C is right answer, C right answer. भाई पचास क्वेश्चन में देखो कितना मैच किया यार, मैक्सिमम क्वेश्चन, मैं ये नहीं कह रहा पचासों मैच किया, मैंने कहा मैक्सिमम क्वेश्चन मैच कर गए हैं पचास में। मतलब केमिस्ट्री में कितना नंबर देना चाहोगे तुम लोग, पचास में कितना तुम लोग का मैच किया गाइस, एक बार बता दो। ये पचास क्वेश्चन हमने करवा दिए, ज्यादा टाइम भी नहीं लगा, कितना टाइम लगा मैं बता देता हूं एक बार, मुश्किल से सैंतीस मिनट, ठीक है, जिसमें मैंने दस मिनट तो बात ही किया होगा। पैंतालीस, सत्या पंडित कह रहा है पैंतालीस मैच किया है। अब देखते हैं, हाँ बहुत बढ़िया, पैंतालीस मैच करवा दिए यार, पैंतालीस बहुत बड़ी बात होती है। सुजीत कह रहे सर छियालीस मैच किया, मैं गिन रहा हूं यहाँ पे। सुजीत कह रहा है छियालीस मैच किया है सर, वाह तो बढ़िया बात है ना, ये तो परसेंटेज अच्छा निकला हम लोग का। आज अब अगला फिजिक्स शुरू करते हैं। जी का मान चंद्रमा की सतह पर होता है हमेशा पृथ्वी की सतह से कम, क्योंकि जी बटा छह मान होता है पृथ्वी के। एक मुसु कह रहा है अड़तालीस क्वेश्चन, बहुत बढ़िया, ये पृथ्वी की सतह से हमेशा कम होगा। दूसरा देखो, इनमें से कौन सा संबंध सही है, अभी इसका संबंध तुम जानते हो चेला, अभी जानते हो कि जी बराबर होता है जी यम्मी बटा आर स्क्वायर होता है, तो यही ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। खटक खटाक खटाक सही कर लेना, टी टी करके सही करना। अगला कह रहा है जी का मान मैक्सिमम कहां होता है भाई, ये बताओ जी का मान मैक्सिमम कहां होता है, ध्रुव पे, इक्वेटर पे, दोनों पे, इनमें से कोई नहीं। यो यो बताओ। यस गाइस बहुत बढ़िया। क्या होता है जी का मान मैक्सिमम कहां होता है? तांडव मचा दिया RACEVA ACADEMY फिर से। भाई मेहनत करने वालों की ही जय जयकार। डेली मेहनत करते हैं हम लोग, दो क्लास, तीन क्लास, चार क्लास देते हैं, इतना आसान है, घूमते नहीं है, बैठे नहीं रहते हैं। ये ध्रुव पर एट पोल, एट पोल जिनने दिया सही आंसर है।
विषुवत रेखा पे कम होता है भाई। लेंस बनाने में कौन सा पदार्थ का उपयोग नहीं किया जाता है? जल किया जाता है, कांच, प्लास्टिक, क्ले नहीं किया जा सकता, क्ले नहीं किया जाता, क्ले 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 नहीं किया जाता। डी ऑप्शन इज राइट। अगला देखो भाई, अगला क्या है? ओहो मेरा ऐसा देश है मेरा, क्ले का प्रयोग नहीं करते हैं। अगला कह रहा है डिक्शनरी पढ़ने के लिए, मैं बता दूं, डिक्शनरी पढ़ने के लिए आप इनमें से किस लेंस का उपयोग करेंगे? जिसका फोकस लेंथ 50 सेंटीमीटर बिल्कुल नहीं, प-, जिसका अवतल लेंस फोकस 50 नहीं, उत्तल लेंस जिसका फोकस लेंथ क्या होगा? 50, 5 सेंटीमीटर होगा, इसका हम प्रयोग करेंगे, सही है। अगला देखो, अगला राइट आंसर, ये 5 क्वेश्चन होगा, मैच कर रहा है ना? लेंस सूत्र ये नहीं मैच किया तो सोचना भी मत। लेंस सूत्र ये माइनस है, सॉरी अंग्रेजी में देखोगे तो माइनस होगा, ठीक है। लेंस सूत्र होता है 1 बाई, अब कितने बार, अभी तुमको कल शायद परसों मैं क्वेश्चन कराया था, परसों, परसों याद है, परसों मैंने क्वेश्चन कराया था 1 by V minus one upon U कि लेंस का फार्मूला है, और क्वेश्चन भी कराया था। स्वाहा, मैच किया कि नहीं किया भाई? ए भाई ये देखो, ये मैच किया, ये, ये लेंस बनाने वाला, ये गया और कहां गया ये। एक सामान्य व्यक्ति के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी 25 सेंटीमीटर होता है। क्या होता है? 25 सेंटीमीटर होता है स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी। सी ऑप्शन खटाक से मैच कर गया। सातवां भी, किसी वस्तु का प्रतिबिंब मानव आंख पर कहां बनता है? कॉर्निया पर, आइरिस पर, प्यूपिल पे या रेटिना पे? गाइस कहां बनता है यार? पूरी तैयारी करनी है पॉलिटेक्निक की तो सिर्फ और सिर्फ RACEVA ACADEMY। क्या एक बार नाम ले लो भाई, RACEVA ACADEMY जिंदाबाद। हाँ तनक दिन ताना, ठीक है। Retina is very right answer. Okay, retina क्या है भाई साहब? भारत माता की जय भाई साहब, भारत माता की जय, एक बार बोलो मजा आ जाएगा। ओके, भारत माता की जय बोल दो। गाड़ी में लगा दर्पण आवर्धन उत्पन्न करता है हमेशा एक से कम, हमेशा एक से कम, हमेशा क्या करता है? एक से कम। गाइस नेक्स्ट 9 नंबर, अरे यार कराया हुआ क्वेश्चन हमारा है, अब यहाँ टाइम लेके कोई मतलब नहीं, वीडियो देखना कराए हैं। यदि आपका प्रतिबिंब दर्पण में सीधा बनता है तो दर्पण के होले हैं, दर्पण कैसा होता है?
दर्पण कैसा होता है चला? सच में अगर तुम लोगों ने इन पेपर को किया होता तो किया होगा अच्छे से, जैसे मैंने पढ़ाया है हम लोगों ने, तो मुझे एकदम पूरा भरोसा है तुम्हारा सिलेक्शन पक्का है और तुम अपने माता पिता का सपना पूरा करने जा रहे हो गाइस, ये याद रखना, ठीक है। समतल, समतल इज राइट आंसर। नेक्स्ट, आंख का कौन सा भाग मृत्यु मर जाने के बाद भी दान दिया जाता है? तो याद रखिए जो कार्निया होता है, जो आंख का एक भाग होता है कार्निया, कार्निया वो दान में दे दिया जाता है, कहते हैं आंख दान, नेत्र दान कर दिया, तो ये आंखिया नहीं दान किया जाता, उसमें का कार्निया दान किया जाता है। क्या किया जाता है दान? कार्निया को दान किया जाता है। A option is right answer, match किया। रेटिना पर बना प्रतिबिंब, देखो रेटिना पर बना प्रतिबिंब जो होता है हमेशा और हमेशा, रेटिना पर बना प्रतिबिंब हमेशा हमेशा रियल और प्लस में इन्वर्टेड होता है, इन्वर्टेड होता है, इन्वर्टेड, रियल एंड इन्वर्टेड होता है, रेटिना पर बना हुआ। क्लियर है ना? रेटिना पर बना हुआ समझ गए? अरे एक बार बता दो भाई, समझ में आ रहा है यार? हम्म, रेटिना पर बना हुआ कैसा होता है? यस सर, होता है ना। नेक्स्ट, अगला, अगला क्वेश्चन कह रहा है 113 नंबर, इनमें से कौन सा दर्पण सूत्र है? दर्पण और लेंस में थोड़ा सा अंतर है। दर्पण देखो, वन बाई एफ बराबर वन बाई यू प्लस कर देना वी, ये दर्पण के लिए क्या है, ये दर्पण का फार्मूला है। लेंस के लिए मैं तुमको बता देता हूं, लेंस के लिए वन बाई एफ बराबर one upon V minus one upon, थोड़ा सा ही अंतर, भी में से माइनस को घटाना पड़ता है लेंस। तो दर्पण के लिए पूछा तो ये वाला सही है, ए वाला सही है, ये दर्पण के लिए होगा, ठीक है। क्या है? ए वाला सही है, ए वाला सही आंसर है। किसी लेंस की क्षमता का सूत्र क्या है? किसी लेंस की क्षमता का सूत्र क्या है? किसी लेंस की क्षमता, लेंस की क्षमता का सूत्र हमेशा डायोप्टर, क्या डायोप्टर, पी बराबर वन बाई एफ हो जाता है। कभी ये पूछ देता है, कभी इसकी क्षमता डायोप्टर पूछ देता है, तो दोनों मैं बता चुका हूं, एक बार नहीं कम से कम पांच छह बार बताया हूंगा, एक बार नहीं कम से कम पांच छह बार मैंने बताया होगा कि what is the, what is the, मतलब इसकी क्षमता का सूत्र क्या होता है। P बराबर वन बाई एफ होता है, ये मीटर में हम लेते हैं, अगर P बराबर हंड्रेड अपान में एफ ले लिया तो सेंटीमीटर में। कितने बार मैंने बताया होगा बताओ, मैच नहीं कर रहा है जी। अब क्या लोगे हमसे, हमारी जान लोगे? किसको किसको चाहिए हमारी जान? <laughs> स्नेल का फार्मूला आंख मूंद के मारा होगा तू लोग। म्यू बराबर साइन आई बटे में साइन are, बत जाके देखो अपवर्तन वाला रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट में पढ़ाए थे, रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट में पढ़ाए थे, मैच कर गया। हाँ मैच कर रहा है सर पूरा। रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट जाके चैप्टर खोजो। मैंने कहा जो बच्चा RACEVA ACADEMY के मोबाइल ऐप से अगर बच्चा थियरी पढ़ा है ना, तो माइक का लाल पीला काला उसका कोई क्वेश्चन छूट नहीं सकता है। थियरी जबरदस्त पढ़ा है भाई, जाके देखो तो थियरी तो देखो, देखो तो कि sine I by sine R, ठीक है। किसी दर्पण के मुख्य फोकस और मुख्य फोकस और ध्रुव के बीच, इसने कहा दर्पण के, दर्पण के मुख्य फोकस और ध्रुव के बीच की दूरी को कहते हैं, ये फोकस, फोकस लेंथ होता है, फोकल लेंथ अंग्रेजी में कहते हैं। तो दर्पण, ये मान लो दर्पण है, ये ध्रुव है पोल, इसका फोकस के बीच की दूरी को फोकस दूरी कहते हैं। फोकस दूरी, उसको फोकस्तांतर लिख दिया, पता नहीं, फोकल लेंथ अंग्रेजी जरूर देख लिया करें एक बार, फोकल लेंथ कहते हैं। मिला, मैच किया, यस सर। अगला क्वेश्चन देखो, अगला कह रहा है किसी लेंस का क्षमता होती है। अभी देखो मैं कह ही रहा था, कभी कभी फार्मूला पूछ देता, कभी कभी उसका मात्रक पूछ देता। तो भाई साहब P बराबर one by F is very very right answer. P बराबर क्या होता है, वन बाई एफ होता है, यानी अभी मैच कर गया, सत्रह नंबर क्वेश्चन भी मैच्ड, लिख लो एकदम। जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाता है तो वो पार कर जाता है, प्यार कर जाता है। याद है मैं बार बार कहा, अपवर्तन का मतलब क्या होता है, प्यार कर जाना है। क्या पार कर जाना, प्यार कर जाना। तो प्रकाश का अपवर्तन हो जाता है जब वन मीडियम से टू अनदर मीडियम में जाता है। क्लियर है कि नहीं चेला? बोल भाई बोल, बोल चेला हमारे, सही है, है ना सही? आज अगला प्रकाश का अपवर्तन, विद्युत धारा का मात्रक करेक्ट मैच। आम हो गई पियर, कितना बार बताए थे। तो जब आम हो जाता है पियर तब बनता है एम्पियर, तब बनता है एम्पियर। बता चला कितना बार हम बताए हैं, एम्पियर हो गया, एम्पियर हो गया। क्लियर है? Ampere is very very right. Prism में कितने सतह होते बताओ? अब ये बढ़िया क्वेश्चन है भाई, प्रिज्म में कितने सतह? प्रिज्म देखो, प्रिज्म में क्या होंगे, दो, पहले तो दो त्रिभुजाकार क्षेत्र होते हैं, दो त्रिभुजाकार क्या होते हैं, होते हैं तीन आयताकार होते हैं। टोटल मिला के इसमें क्या होते हैं, पांच गो सतह होते हैं, पांच सरफेस होते हैं टोटल के टोटल। दो त्रिभुज के आकार के होंगे, तीन क्या होते हैं, आयत के आकार के होंगे। टोटल कितने हो गए, पांच हो गए। कितने हो गए?
पांच हो गए, क्लियर है? यस, सबका सही है। कह रहा है यदि किसी वस्तु का द्रव्यमान यम किलोग्राम, ठीक है, और भी वेग है तो इसकी गतिज ऊर्जा भाई के बराबर क्या होता है चला half M into V square, याद है गतिज ऊर्जा, गतिज ऊर्जा के को कहते हैं, के को क्या कहते हैं? गतिज ऊर्जा कहते हैं, के को हम गतिज ऊर्जा कहते हैं। Half M V square, half M V square कहते हैं, ठीक है, हाफ एम वी स्क्वायर कहते हैं। बोलो क्लियर है? हाफ एम वी स्क्वायर हो गया, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट देखो अगला पॉइंट को देखना जरा, अगला पॉइंट श्वेत प्रकाश कहा को कहा जाता है। देखो श्वेत प्रकाश को कहा जाता है पॉलीक्रोमेटिक। क्या? White, white, white ray, white रे को पॉलीक्रोमेटिक कहा जाता है। Option number C is right answer. UP में ये उससे थोड़ा सा अभी बढ़िया क्वेश्चन आएगा, घबराओ मत। यूपी में देखो क्वेश्चन ऐसा होगा ही नहीं जो मैच ना करे। यहां जैसे मैच करो वैसे यूपी में भी करेगा। इस बार बिहार की भी बारी है, ठीक है, इस बार बिहार की बारी है, परेशान मत हो को। अब देखो तारों के चमकने का कारण क्या है। हाँ, तारों के चमकने का कारण क्या है मेरे दोस्त, बताओ। आखिर में ये तारे क्यों चमकते हैं? फटाफट बताओ, तारों के चमकने का कारण क्या है? तारों के चमकने का कारण बी ए होगा ना जी, हैं ए होगा ना, यस। चलो मैच किया, बताए थे कहीं तारे टिमटिमाते हैं, कई बार बताए थे। अगला कह रहा है इनमें से कौन विद्युतीय क्षमता को, इनमें से कौन विद्युतीय क्षमता को नहीं बदलता है। पहले बात देखो, P बराबर होता है वी आई, तो हाई तो सही है, मतलब गलत वाला पूछा है तो ये सही है तो ये नहीं होगा, जो सही है ये नहीं होगा। वी आई का मान रखो, भी, भी इंटू इसके भी बाई are रख दो, हो जाएगा बी स्क्वायर बाई are, तो कहीं है, हाँ यो सही है, तो यो आंसर नहीं होगा। अभी देखो आ, भी की जगह I R रख दोगे, इंटू आई अलग से है तो आई स्क्वायर are हो गया, मतलब यो सही है। तो ये तीनों तो नहीं होगा भाई, गलत ये है, ये वाला गलत है और जो गलत है वही सही है। देखो यार मैच करवा रहे, कितना तगड़ा क्वेश्चन मैच करवा रहे हैं, सोचो कितना तगड़ा क्वेश्चन मैच करवाएं।
ठीक है, चलो ये हो गया। अगला देखो, एक बढ़िया क्वेश्चन जो मैंने कराया था, याद होगा आपको, एक बढ़िया क्वेश्चन जो मैंने कराया था, एक विद्युत बल्ब 220 वोल्ट के जनरेटर से जोड़ा गया है। कितना वोल्ट के जनरेटर से? 220 वोल्ट के। विद्युत धारा का मान 0.50 एम्पियर है। बल्ब की क्षमता मतलब P बराबर वी आई होता है, V का मान 220 वोल्ट है, 0.5 आधा कर दो, 110 10 वाट आ जाएगा। 110 वाट कहाँ लिखा है? ये लिखा है ऑप्शन नंबर ए में 110 वाट होगा। क्या होगा? 110 वाट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये भी मैच कर गया, बोलो एक बार गाइस, ये भी मैच। ओम नियम के अनुसार इनमें से कौन सही है? ओम नियम के अनुसार कौन सही है? V by I R, ये सही है। V बराबर I R होता है, ये तो पहला वाला सही है, और चेक करेंगे। I बराबर V by R होता है, ये भी सही है, ये वाला। आ, V बराबर आई स्क्वायर आर हो सकता है, नहीं ये नहीं सही है, एक से अधिक सही है, मतलब डी ऑप्शन is right, एक से अधिक सही है। अरे ये पे मत जा भैया, माथा खराब हो गया तुम लोग का। पूरा ऑप्शन चेक कर, इस बार नया नियम आया एक से अधिक वाला, कि एक से अधिक सही है। नया क्वेश्चन देखने को मिला इस बारी वाला, मतलब क्वेश्चन नया नहीं है, तरीका नया है बस इनका, क्वेश्चन नया नहीं है, ठीक है, बस तरीका नया है। अभी आगे देखो जी, आगे क्या करते हैं, जब कई प्रतिरोधों को श्रृंखला में जोड़ना है, श्रृंखला मतलब इन सीरीज, के में, इन सीरीज में, श्रृंखला मतलब इन सीरीज में जोड़ना है। इन सीरीज में होता है आर वन बराबर R one plus R two plus R three. लो भाई पहला ऑप्शन सही है, मार दो, आंख मूंद के मारना। एरिक विकास सर से पढ़ाया चला तो आंख मूंद के मारियो, क्या करेगा, आंख मूंद के मार देना। निम्न में से कौन सदिश राशि नहीं है? आंख मूंद के मार दे चेला, चाल जो है सदिश राशि नहीं है, चाल जो है, चाल, चाल जो है स्पीड, स्पीड सदिश राशि नहीं है, बाकी ये, ये सब है सदिश। आंख मूंद के मारा करो। देखो इनमें से कौन त्वरण का मात्रक नहीं है? इनमें से, इनमें से कौन त्वरण का मात्रक नहीं है? भाई त्वरण का मात्रक देखो, मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर होता है, किलोमीटर प्रति सेकंड स्क्वायर हो जाएगा, सेंटीमीटर प्रति सेकंड स्क्वायर हो जाएगा। तो किलोमीटर प्रति सेकंड स्क्वायर ये तो है, और सेंटीमीटर ऊपर गया तो ये भी हो जाएगा, ये भी हो जाएगा, ये नहीं है, और जो नहीं है वही सही है, ऑप्शन नंबर सी, जो नहीं है वही सही है। क्लियर है, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन चाहिए था, देखो बहुत बढ़िया, एक बस जो है अपने चाल 10 सेकंड में 36 किलोमीटर प्रति घंटा से चलती है, बढ़कर 72 हो जाती है प्रति घंटा, इसका मात्रक बताना है, ठीक है। आंसर सब मीटर में दिया है और टाइम भी 10 सेकंड दिया है, तो पहले 36 को हम बदलेंगे पांच बटा अट्ठारह से गुणा करके, तो अट्ठारह दूना छत्तीस, दस मीटर प्रति सेकंड हो गया। फिर एक बार 72 को बदलेंगे पांच बटा अट्ठारह से गुणा करके, तो चार, चार पचे बीस, बीस मीटर प्रति सेकंड हो गया। अब यहां पे जरा देखो, यहां पे देखने वाली बात क्या है, यहां पे समझने वाली बात जो है, त्वरण निकालना, त्वरण होता है वेग परिवर्तन, तो 20 से 10 हो जा रहा है, यानी 36 से 72, 36 से 72 मतलब लिखो यहाँ पे, अब 72 को तो मैंने 20 में चेंज किया है, फिर 10 घटाओ, और कितना समय लगेगा 10, यानी 10 बटे 10, आंसर क्या है 1 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर आएगा। ऑप्शन है, तुम लोग का रहा है, मेरा तो 1 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर आ रहा है, आप सबका क्या आ रहा है, सबका डी आ रहा है, सबका बताया क्वेश्चन सीधा है यार, त्वरण ए बराबर सीधा है वेग परिवर्तन की दर, वेग परिवर्तन की दर, वेग परिवर्तन की दर का मतलब समय होता है, सीधा आंसर निकल के आ जाएगा तुम्हारे नजर के सामने। यस सर, आगे चलें, 30 में कितना मैच किया अभी लास्ट में बताना, 50 में। चाल समय ग्राफ स्लो बताता है, त्वरण बताता है। चाल समय ग्राफ स्लोप जो है वह क्या बताता है गाइस, एकदम आसान है मेरे दोस्त। हाँ बहुत बढ़िया, thank you dear, क्या नाम है इनका, Amit Kumar, thank you very much. C त्वरण। नेक्स्ट, इनमें से कौन सा सही संबंध है, आंख मूंद के मार देना। गति का पहला नियम से पूछा है, कितना बार बताए होंगे कि v बराबर u plus A T होता है, ठीक है, कितना बार बताए होंगे। अगला क्वेश्चन देखो, अगला कह रहा है गतिमान वस्तु का जड़त्व डिपेंड करता है वस्तु के द्रव्यमान पे। याद रखना, गतिमान वस्तु का जो जड़त्व होता है वस्तु के द्रव्यमान पे करता है। आंख बंद के मारेंगे सर कि खोल के मारे, तुम्हारा मन है भाई। जब टूथपेस्ट को दबाया जाता है तो उसका आकार परिवर्तित हो जाता है, फिर सही भी हो जाता है। तो भाई साहब इसका जो है संतुलित आंसर होगा, बैलेंस्ड फोर्स, ठीक है। अगला देखो, रॉकेट किस संरक्षण के आधार पर काम करता है? संवेग संरक्षण के आधार पर। बहुते बार बताए हैं कि जो रॉकेट है संवेग संरक्षण के सिद्धांत पे काम करता है। एक न्यूटन बराबर होता है कितने डाइन के? एक न्यूटन जो होता है कितने डाइन के बराबर होता है? भाई देखो, तुमने ढाई घंटा लगाया है, हम दो घंटा में सॉल्व करेंगे इस पेपर को, ठीक है, ये याद रखना, तुमने ढाई घंटा लगाया है ना। एक न्यूटन जो होता है, एक न्यूटन, न्यूटन बराबर क्या होता है? देखो, एक न्यूटन बराबर एक मीटर गुणे त्वरण होता है, यह बराबर यम इंटू ए, तो त्वरण का मीटर प्रति आ, मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर होता है, ठीक है, मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, सेकंड स्क्वायर, ठीक है। तो याद रखो यहाँ पे एक मीटर में एक क्या होता है, अरे ये किलो किलोग्राम ना होगा यार, हम कह रहे हैं ये किलोग्राम, एक किलोग्राम, तो एक किलोग्राम में एक हजार ग्राम होता है, और एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होता है, और नीचे सेकंड को ऐसे ही रहने दो। देखो दस पे घात जोड़ो, एक दो तीन चार पांच, पांच ग्राम सेंटीमीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, इसी को हम डाइन कहते हैं, यानी ten to the power five dyne is very very right answer. चलो अभी देखना अगला क्वेश्चन देखो गाइस, संवेग का मात्रक क्या होता है? संवेग, संवेग पी बराबर क्या होता है? बहुत इजी इजी क्वेश्चन पूछा है जो मैंने, ये तो शुरुआती में हम लोग बता देते हैं। पी बराबर एम मतलब किलोग्राम हो गया, भी मतलब क्या होता है मीटर प्रति सेकंड, मीटर प्रति सेकंड इसको ऐसे लिख सकते हो किलोग्राम मीटर सेकंड पे माइनस वन, ये हो जाएगा किलोग्राम मीटर सेकंड पे माइनस वन, यानी option number B is right answer. Next देखो, संवेग परिवर्तन की दर बराबर होता है, याद होता है, याद होगा मैंने प्रूव कराया था जब थियरी पढ़ा रहा था, तो बल बराबर निकला था m into U minus M into V अपान में, ठीक है, you into we अपान में टाइम, यही तो है संवेग परिवर्तन की दर, बल के बराबर है, फोर्स के बराबर है, तो बल के बराबर संवेग परिवर्तन की दर, समझ में आ रहा है, बल के बराबर संवेग परिवर्तन की दर। 50 किलोग्राम द्रव्यमान का जो लड़का है मैदान में खड़ा है, उस पर 500 न्यूटन का बल लगता है। मैदान द्वारा लड़का पर बल, अरे क्रिया प्रतिक्रिया सेम, उतना ही बल उतना ही लगाएगा, सेम फोर्स लगाएगा, 500 न्यूटन का ही बल लगाएगा, यानी आंसर राइट हो जाएगा डी। आंख मूंद के ही मार सकते हो, उतना ही फोर्स लगाएगा गाइस। अरे भाई ऐसा एकदम जाकर थियरिया पढ़ लो एपोआ से, तुम्हारा सिलेक्शन पक्का हो जाएगा। अगर जो बच्चा थियरी पढ़ा होगा RACEVA ACADEMY से तो सिलेक्शन पक्का है भाई। 5 न्यूटन बल 20 किलोग्राम की वस्तु पर उत्पन्न त्वरण इतना में होगा, ठीक है। हमसे त्वरण पूछा है, ए बराबर, चूंकि एफ बराबर होता है यम इंटू ए, ए बराबर हो जाएगा F by A, M, F by M. F क्या है, पांच है और ये बीस हो जाएगा, तो जीरो और टू फाइव मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, यानी जीरो पॉइंट टू फाइव, ये आपका आंसर सी आ जाएगा। अरे मतलब इस पे नहीं कर पाओगे तो क्या करो भाई साहब। अगला देखो, केपलर के ग्रहों का सिद्धांत, जाके गुरुत्वाकर्षण में पढ़ना है, गुरुत्वाकर्षण वाले चैप्टर में है आर स्क्वायर टी पर क्यू। आंसर नंबर क्या हो जाएगा, आंसर नंबर ए हो जाएगा गाइस, ठीक है। एक एक क्वेश्चन मैच करवाए हैं। अरे लाइट गई। चलिए अभी देखिए गाइस अगला क्वेश्चन नेक्स्ट, आर त्रिज्या के पृथ्वी के केंद्र पर वस्तु का भार हमेशा always will be zero, always always will be zero. Next देखो, इनमें से कौन ऊर्जा का मात्रक नहीं है? जूल तो है, न्यूटन मीटर है, किलोवाट। ये जो है गाइस, ये जो है ये शक्ति का मात्रक है, इतनी शक्ति हमें देना दाता, पावर का मात्रक है, तो यही नहीं होगा, यही सही होगा। अगला क्वेश्चन देखो भाई, अगला क्वेश्चन एक सौ वाट का कह रहा है, सौ वाट का विद्युत बल्ब एक मिनट में कितनी ऊर्जा परिवर्तित करेगी? पावर क्या है, सौ वाट है, ठीक है। टाइम क्या है, एक मिनट है, एक मिनट का मतलब साठ सेकंड। पेपर सॉल्व करा रहे हैं, अच्छे से कराएंगे, जल्दी जल्दी करवा देंगे, फास्ट में कह रहा है ऊर्जा में परिवर्तित कितना होगा भाई, और डब्ल्यू बराबर होता है पी इंटू टी हो जाएगा, मतलब बी आई टी को पी इंटू टी लिख रहा हूं मैं। पी का मान है सौ और टी का मान है साठ, यानी छह हजार जूल। छह हजार जूल कहाँ है, डी वाला आंसर राइट होगा। भाई साहब चौवालीस क्वेश्चन हो चुका है, पैंतालीस करें। जब कोई वस्तु स्वतंत्र रूप से धरती पर गिरती है कुल ऊर्जा स्थिर रहती है, कई बार बताया मैंने, ठीक है। अगला, सोनार में हम लोग प्रयोग करते हैं अल्ट्रासोनिक, अल्ट्रासोनिक वेव का प्रयोग हम सोनार में करते हैं। भूकंप के समय हमारा इंफ्रासाउंड ध्वनि उत्पन्न होती है, इंफ्रासाउंड गाइस, ठीक है। नेक्स्ट देखो, इनमें से एक इंफ्रासाउंड को सुन सकता है, कुत्ता नहीं, चमगादड़ नहीं, मान कोई नहीं, इनमें से कोई ना नाप दीजिए, यानी डी ऑप्शन दीजिएगा, इसका D option is right answer. गेंडा उंडा रहता सही रहता है, गेंडा उंडा सुन लेते हैं सब। हाँ ओके गाइस, मजा आ रहा है। अगर उनचास देखो, 20 डिग्री सेल्सियस तापमान पर प्रतिध्वनि 17.2 मार देना आसाम से, आराम से मार देना 70.2, ठीक है। प्रतिध्वनि के लिए जो दूरी होती है ना 17 के आसपास होती है, 17.2 सही है। ओके, अगला देखो, अगला देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। जब निम्न ध्वनि को उच्च ध्वनि में परिवर्तित किया जाता है तो उसका हम क्या चेंज करते हैं? मैग्नीट्यूड चेंज करते हैं। क्या? मैग्नीट्यूड, मैग्नीट्यूड हम चेंज करते हैं। गाइस ये बताओ, केमिस्ट्री में तुमने मैच कराया कितना? 46 क्वेश्चन के आसपास, ऊपर ही गया, मैंने काउंट नहीं किया, तुम ही ने मैच कराया। फिजिक्स में कितना कराया तुम लोगों ने? फिजिक्स में कितना क्वेश्चन मैच कराया तुम लोगों ने गाइस, जल्दी बताओ। 47, कौन कह रहा है? राम रतन कह रहा है 47। भाई साहब इतना क्वेश्चन मैच कराना दैट्स नॉट इजी, इतना आसान नहीं है, मेहनत करनी पड़ती है इसके लिए। कहते हैं ना, रे बापू थोड़ा सा वक्त दे, पानी में भी आग लगा दूंगा, तेरे इस लाडले पे जो हंस रहे हैं मां कसम उनको एक दिन उनकी औकात दिखा दूंगा। समय आ गया, हमने उनको मुंह तोड़ जवाब दिया है। सिर्फ हैं हल्ला करने से नहीं, ऐसे ले जाओ, हाँ ये लो, ये मैच, ये मैच इजी वाला पांच को करा के मैच। अरे भाई इसमें 150 क्वेश्चन है, चार को मैच करने से मैच नहीं होता है, सिर्फ फेंकने से नहीं होगा, चार दिन पढ़ाने से नहीं होता, डेली पढ़ाना पड़ता है। जिस दिन आप ये समझोगे समझ जाओगे। भाई साहब इतना मैच हुआ, कहना मत दोबारा। अब शुरू हो रहा मैथमेटिक्स, क्योंकि ज्यादा टाइम नहीं लेंगे, दो घंटे में सॉल्यूशन करवा देना भाई। तो अब खत्म करते हैं। अब आएंगे आपके अशोक सर जी जो हैं आपके बेहतरीन मैथ के, मैथमेटिक्स के टीचर, वो आप सॉल्यूशन करवाएंगे। तो चलिए हम उनको हम इनवाइट करते हैं गाइस। तो गाइस अगर पूरी तैयारी करनी है तो सिर्फ RACEVA ACADEMY से, क्या सिर्फ RACEVA ACADEMY से और कहीं से नहीं। RACEVA ACADEMY से जो तैयारी हो जाएगी वह कहीं से नहीं हो सकती है। ओके गाइस, सर झारखंड बोर्ड वाले कह रहे हैं कि पेपर विकास सर जी बनवाए थे ना, चला ऐसा मत कहो यार, <laughs> ऐसा नहीं कहो। हाँ ठीक है, चलिए चलिए तो मैथमेटिक्स का सॉल्व कीजिए आप लोग फटाफट, उसके बाद।
So hello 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 guys, आ चुके हैं वापस से मैथमेटिक्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। जैसा कि हमने सुबह कहा था कि मैथमेटिक्स हो चाहे फिजिक्स हो चाहे केमिस्ट्री हो, हंड्रेड बाई हंड्रेड पूरा क्वेश्चन मैच करवा देंगे। ओपन चैलेंज दिया गया था RACEVA ACADEMY के टीचर्स के द्वारा, प्रूफ हो चुका है। अब बारी है मैथमेटिक्स की। हमने 2018 का 100% पेपर मैच करवाया, 19 का मैच करवाया, 21 का मैच करवाया, 20 में एग्जाम नहीं हुआ था, 22 का हंड्रेड बाई हंड्रेड लिख लो वापस से, रियल क्वेश्चंस ओरिजिनल पेपर के साथ वापस आ चुके हैं आपके प्यार और सपोर्ट से। इतनी मेहनत कि इसलिए आपको मजा भी आएगा। तो क्या आप रियल सॉल्यूशंस के लिए तैयार हैं? एक बार चैट सेक्शन में बता दीजिए। और मैं बता दूं, ये केवल झारखंड के लिए नहीं है, ये पूरे Bihar, UP, all over India के जितने भी पॉलिटेक्निक के एग्जाम होते हैं सबके लिए है। तो चलिए हम लोग खेला शुरू करते हैं। थोड़ा सा मुझे अपना गेमिंग खेलने के लिए माइक को ऑन कर लेने दीजिए। Hello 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 check, student तैयार? हेलो स्टूडेंट तैयार? यस, स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन के साथ, है ना? हाँ सर, बहुत अच्छा सर, तैयार है सर, विश्वास है आप पे, है ना? अरे भौकाल नहीं है डियर, देखो ये भौकाल नहीं है, लेकिन हाँ हमें ये, मैं खुश इसलिए हूं क्योंकि मैंने जितनी मेहनत की है पिछले छह सात महीने आठ महीने से आपको पढ़ा रहे, तो ये खुशी है यार। एक टीचर की जीत क्या है कि उनके स्टूडेंट पास हो जाएं, सभी सवाल मैच कर जाए, एक एक चीजें उनके अनुसार हो, ये जीत है। तो चलिए हम लोग फर्स्ट क्वेश्चन के साथ शुरुआत करते हैं, है ना? इस पे, इस पीडीएफ को देखो, इस पीडीएफ को आंसर शीट के साथ मैं अपने RACEVA ACADEMY के टेलीग्राम ग्रुप में डाल दूंगा। आप लोग झारखंड पॉलिटेक्निक 2022 पेपर सर्च करके हमारे टेलीग्राम से ही इसको निकाल पाओगे और अभी तुरंत जुड़े होगे तो वो तो मिल ही जाएगा। तो बहुत ही ज्यादा स्वागत है, welcome है। आ जाओ भाई, आ जा आ जा, इतना देर क्यों हो रहा है? यस यस यस, क्या है ये? हमारे एक स्मार्ट स्टूडेंट का ही पेपर है, 2022 प्रश्न पुत्रिका है, रियल क्वेश्चन है। तो पहला सवाल प्रकट करते हैं। मैं चाहूंगा एक बार पहले लाइक करके शुरुआत करेंगे, महाकाल का नाम कर लेके बहुत फास्टेस्ट करेंगे। देखो क्वेश्चन रियल डे कोई नहीं, हमने क्या बोला था जब हम पढ़ाते हैं ना, स्टूडेंट छोड़ दो, ये गारंटी है कि हमारे वीडियोस को देखकर आधे से ज्यादा टीचर्स भी तुमको फिर से यही क्वेश्चन सॉल्व करवाएंगे। ये लिख लो साइड में, पहला क्वेश्चन करवाते हैं हम लोग और पहले क्वेश्चन के साथ ही आते हैं। हम लोग ज्यादा बातें नहीं करेंगे फटाक से, है ना? तो मैं बोर्ड को थोड़ा ब्लैक करूंगा, लिखने में आएगा मजा, है ना? देखो आपको दिखने में भी मजा आएगा, हमें लिखने में भी मजा आएगा। पहला सवाल है गणित का, और इसमें पूछा गया है एक वृत्त की क्या, एक वृत्त की जीवा और क्या है, ए बी है, है ना? चलिए आप आंसर करते रहिए लाइव वाले स्टूडेंट, क्योंकि रियल टाइम यार लाइव सॉल्यूशंस करवाने का मजा ही कुछ और है। क्या रियल टाइम और लाइव सॉल्यूशन, ये दस दिन बाद हम इसको आराम से करा सकते थे, हमने तुरंत करवाया है। ये है अंतर। देखो एक वृत्त है, फटाक से बनाओ, ए बी एक इसकी जीवा है, ठीक है, ए बी क्या है, जीवा है। अच्छा ए ओ सी इसका व्यास है, यानी कि सेंटर से जा रहा है, है ना, और ये सेंटर से जा रहा है ना, कहीं ना कहीं ये ए ओ, ए ओ और यहां पे सी होगा। आगे कोड बनाते ए सी बी का मान दे रखा है पचास, ए सी बी यानी इस वाले ए सी बी यानी इस वाले एंगल का मान दे रखा है पचास। आपसे पूछा है यदि ए पर वृत्त की स्पर्श रेखा है तो अगर कह रहा है ए पर वृत्त की स्पर्श रेखा, ए पॉइंट यही है ना, इस पे क्या है, इस पे सर एक स्पर्श रेखा है, तो ध्यान से देना गाइज, ए पर एक स्पर्श रेखा है, चाहे जैसे हो हमसे नहीं मतलब है, ए टी है, यहाँ ए है, यहाँ पे टी दे दो। तो इन्होंने कहा बी ए टी का मान, बी ए टी का ये वाला बाहर वाला एंगल पूछा है आपसे, तो आप कहोगे सर ये देखो सेंटर है, आधा वृत्त इधर है आधा वृत्त इधर है, तो अर्धवृत्त में बना कोण समकोण होता है, यानी ये वाला एंगल अपने आप समकोण यानी 90 अंश होगा क्योंकि अर्धवृत्त में बना है। अब देखना वृत्त की स्पर्श रेखा हमेशा हमेशा 90 अंश का कोण बनाती है, बनाती है, सबको मालूम है, यस सर बनाती है, है ना। अच्छा एक चीज और है कि ये 50 है ये 90 है, तो ये वाला कितना हो जाएगा आपको सर 50 90 140, यानी ये वाला कितना हो जाएगा 40। तो ये टोटल बाहर का इतना 90 होना चाहिए, ये 40 है तो ये कितना हो जाएगा 50 हो जाएगा। बिना कुछ किए ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा। कितने स्टूडेंट का सही है? अरे लो सी बाहर का पूछा है भाई। हाँ अमन, कुछ स्टूडेंट तो ऐसे ही गलती कर रहे हैं जैसे कि पहली बार पढ़ने आए हैं हमसे, है ना, पहली बार पढ़ने आओ सच में। पहला सवाल, चलो दो संकेंद्रित, क-, हमने देखो कहा था वृत्त पढ़ के जाना, वृत्त का दूसरा सवाल हमने कहा था आपको माध्य माध्यिका माहौल आज पढ़ाया था। आज के सवाल, आज के वीडियो से सुबह जो पढ़ाया था तीन सवाल देखो मैं आज ही दिखाऊंगा। संकेंद्रित वाला मैंने बताया था ना, अभी आपको मिलेगा। वृत्त बताया था हमने, कहा था एक वो संरेख वाला आएगा, है ना। समांतर श्रेणी कहा था, आज भी पढ़ाया था समांतर श्रेणी का भी, कह लीजिए 3 से 4 सवाल एक वीडियो से जो हमने चैलेंज दिया था वही आ चुका है, है ना। आपको ये मत सोचना कि सर जी पेपर ही क्यों बताते हैं, है ना। देखो दो संकेंद्रित वृत्त, दोनों का सेंटर क्या है, एक ही है, ठीक है ओके। अब कह रहा है इन्होंने बाहरी वृत्त की त्रिज्या 5, ये बाहरी वृत्त की त्रिज्या है 5 और 8 सेंटीमीटर लंबाई की जीवा है, एक जीवा है जिसका नाम है एसी, इसकी लंबाई है, एसी की लंबाई है 8। अच्छा हमें पता है कि अगर यहां से ऐसे लाइन जा रही है तो इसको समद्विभाजित करेगी, यानी टोटल 8 है तो 4 इधर हो जाएगा, 4 इधर हो जाएगा, है ना। ये आपको हमने कॉन्सेप्ट में ही बताया था सर, टोटल 8 है तो 4 और 4 में हो जाएगी। ये टोटल है कितनी, 5, यानी कि ये केंद्र त्रिज्या कितनी है, 5 है ना। ये 4 और ये 5 ट्रिप्लेक्स बन गया, 4 और 5 है तो ये अल्टरनेटिव ये दूरी कितनी हो जाएगी आपको सर 3 हो जाएगा, 3 4 5 होता है तो ये 4 है ये 5, तो ये त्रिज्या पीछा था, छोटे वृत्त की त्रिज्या कितनी आ गई 3 सेंटीमीटर। ऑप्शन नंबर ए, किसका किसका सही है सर, ए होगा, हाँ नेहा बहुत सही है, आकाश मौर्य 3 है, 3 है, 3 है, बहुत अच्छा। देखो भाई बिहार का, झारखंड का, यूपी का कोई भी स्टूडेंट हो, मैं फिर से कह रहा हूं पूरा पेपर का डिट्टो लड़ा दूंगा तुम्हारा पेपर, कहोगे सर मजा आ गया। अब हम अब से आ मेरी आंखें खुली होती पहले तो मैं पास कर गया होता। ये सवाल मैंने बताया था ना संकेंद्रित का, मात्र 2 वीडियो पहले। देखो एक और है फिर से, फिर से आ चुका है। तीसरा सवाल कह रहा है दो संकेंद्रित वृत्त की त्रिज्या है, ए, एक वृत्त, इनकी त्रिज्या है पांच और तीन है, इसकी त्रिज्या कितनी है, है ना, पांच है, चलो पांच ले लेते हैं, और इसकी त्रिज्या कह लीजिए यहां तक तीन है। कह रहा है वृत्त को स्पर्श करता है, छोटे वृत्त को, एक जीवा की लंबाई पूछा, ये अगर कह लिए एसी है तो एसी पूछा है, हाँ, वही सवाल घुमा के पूछा है, उसमें ये दिया था, उसमें पूछा है, तो ये पांच ये तीन है तो ये कितना हो जाएगा चार, ये चार तो ये भी कितना हो जाएगा चार, टोटल एसी कितना होगा चार और चार आठ हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। फटाक से एकदम रट्टा मार लो गाइस, मजा आएगा। आप पॉलिटेक्निक के नंबर वन स्टडी चैनल पे स्टडी कर रहे हैं, मुस्कुराइए एक बार, हैं मुस्कुराइए। क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर देखो, ए बी और सी है ना, देख लो A B C, A B और सी कह रहा है ए बाई फोर यानी कि ए बटा फोर, बी बटा चार और सी बटा पांच, इनका मान जो है 41 के बराबर है। गाइस 41 के बराबर है, कह रहा है ए और बी का मान बता दो, तुरंत बता दोगे। देखो कैसे, एलसीएम ले लो, एलसीएम ले लो, चार चार और पांच का एलसीएम कितना हो जाएगा बीस, five A five B four C बराबर फोर्टी वन। पांच इन दोनों में से कॉमन ले लीजिए, क्या हो गया ए प्लस बी, यहाँ पे क्या है फोर सी है, बीस का गुणा इसमें करेंगे, बीस चौका अस्सी है ना, देखो तो और एक क्या है दो जीरो दो और आठ, कितना हो गया चार सौ बीस। अब देखो आपको एक चीज गाइज हमेशा याद होना चाहिए कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योगफल यानी कि A plus B plus C बराबर होता है एक सौ अस्सी। ए प्लस बी बराबर कितना हो जाएगा, हम कहेंगे सर ए प्लस बी बराबर हो जाएगा, ए प्लस बी बराबर हो जाएगा एक सौ अस्सी माइनस सी, ये हो जाएगा। आप कहोगे हाँ, ए प्लस बी के जगह क्या रखेंगे एक सौ अस्सी माइनस सी, तो ये पांच गुणे इसका मान हो गया एक सौ अस्सी माइनस में सी, क्या माइनस में सी, ध्यान देना। अब प्लस फोर सी है बराबर आठ सौ बीस है। आप कहोगे सर पांच का करेंगे अट्ठारह पचे नब्बे, नौ सौ हो गया, माइनस फाइव सी हो गया और चार सी पहले से ही है बराबर आठ सौ बीस। ध्यान देना सब लोग अपना आंसर मिला लेना, है ना। देखो पांच सी में से चार सी घटाएंगे माइनस सी आएगा, माइनस सी को उधर भेज दीजिए यानी सी हो गया। यहाँ पे नौ सौ है, आठ सौ को इधर लेके आओ आठ सौ बीस को, तो आठ सौ बीस को घटा दोगे कितना आ जाएगा टोटल, सी की वैल्यू आ गई सर अस्सी। आपसे सी नहीं पूछा है, आपसे कहा है A plus B, A plus B, C के जगह क्या रखेंगे अस्सी, यानी कि एक सौ अस्सी में से अस्सी को घटाओगे सौ आ जाएगा। कितना आ जाएगा, ए प्लस बी का मान सौ डिग्री आ गया, ऑप्शन नंबर बी सबका सही है। बहुत ही सुंदर आंसर, खूबसूरत आंसर, मजेदार कह लीजिए।
हाँ हंड्रेड निखिल का बहुत सही है, सहिष्टा, सहिष्टा का भी सही है गाइस, है ना। देखो मजा आ रहा होगा तो मैं एक ही काम कहूँ, बस सब्सक्राइब कर लेना, लाइक तो मैं तुमसे करवा लूंगा, सब्सक्राइब करते रहना, ताकि ये आपके लिए नहीं, ये आपके आने वाले जितने भी दोस्त होंगे, जो आपके घर में पढ़ने वाले होंगे, जो आगे पढ़ेंगे, उनके लिए है, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, बहुत आसान सा सवाल है। एक व्यक्ति एक मेज पर दो सौ सत्ताईस सौ में बेचने पर दस परसेंट की हानि होती है, है ना, किस कीमत पर बेचे कि इतने परसेंट का लाभ हो जाए, है ना। तो देखो सत्ताईस सौ में बेच रहा है तो उसको दस परसेंट की हानि हो रही है। हम मान लेते हैं कि उसका मूल्य कितना है, एक्स है। अगर दस परसेंट की हानि हो रही है, यानी कि ये नब्बे परसेंट पे बेच रहा है, नब्बे परसेंट पे बेच रहा है, तो नब्बे बटा सौ कर दीजिए, तो ये मूल्य है कितना, सत्ताईस सौ। उसका मूल्य कितना था, हमने एक्स माना है। देखो जीरो से जीरो कट गया, नौ तिया सत्ताईस, है ना, तीन सौ, और एक्स बराबर कितना, दस का गुणा कर देंगे तो यानी कि उस मेज की कीमत कितनी आ गई, तीन हजार आ गई। तीन हजार का था, बेचा कितने में, सत्ताईस सौ में, कितने का घाटा हुआ, दस परसेंट का। अब कहा ये घाटा हमें नहीं चाहिए, हमें क्या चाहिए, प्रॉफिट चाहिए। कितना चाहिए, thirty three whole one point three, यानी कि तैंतीस सही एक बटा तीन परसेंट का इन्हें प्रॉफिट चाहिए। तो इस पे क्या करो, उतने का प्रॉफिट निकाल दो। ये तो निकालने आता ही ना, तीन हजार पे कितने का, तैंतीस सही का, यानी कि ये कितना हो जाएगा, कह लीजिए एक सौ तैंतीस हो जाएगा, एक सौ तैंतीस सही एक बटा तीन बटा सौ। ये लीजिए, हमने इस पे तैंतीस परसेंट का प्रॉफिट निकाला, यानी सौ तो रहता ही है, जितना प्रॉफिट निकालते उतना जोड़ देते, एक सौ तैंतीस हो गया। तो देखो दो जीरो से दो जीरो उड़ा दो, यहाँ पे बचा तीस, इसका मल्टीप्लाई करो, तीन एक कम ती, तीन तीन नौ, तो नौ और तीन, तीन सौ निन्यानवे और एक, यानी कि चार सौ बटा तीन, चार सौ बटा में तीन, तीन से दस बार में कट गया, दस का गुणा चार में करेंगे कितना आ गया, चार हजार। भाई साहब अगर ये चाहते हैं कि हमें तैंतीस परसेंट का प्रॉफिट हो तो कितने में बेचना होगा, चार हजार में, चार हजार में। <laughs> यस, ऑप्शन नंबर डी वाले स्टूडेंट हैं सही, है ना सर जी, डी होगा भाई। कैसे हो, क्या हाल चाल है सर जी, आपके तो सारे क्वेश्चन मैच कर गए, अमन सिंह का कहना है। या भाई साहब ये खुदा की रहमत है कि हमारी मेहनत रंग लाई, जो चीजें हमने दिनों रात नींदों को त्यागते हुए मेहनत किया है, आज हमारे बिहार झारखंड के यूपी के ऑल ओवर इंडिया के स्टूडेंट को सुकून हुआ कि हम ब्रांडेड पॉलिटेक्निक के नंबर एक चैनल पे जुड़े हैं। इसका प्रॉफिट देख रहे हैं कि सब कुछ, सब कुछ स्टूडेंट एकदम करके आ रहे हैं। दो चार सवाल की मैं बात नहीं कर रहा, कुछ सवाल कठिन भले मिल जाएंगे लेकिन मैक्सिमम सवाल आप कर ले जाओगे। देखो क्वेश्चन नंबर सिक्स आपसे क्या कहा है, आपसे कहा एक व्यापारी दो वस्तुओं को एक को इतने परसेंट में और इतने पे बेचता है, एक पे उसे बारह परसेंट का लाभ, दूसरे पे बारह परसेंट की हानि होती है। कह रहा कि हानि का मान क्या होगा, हानि का मान क्या होगा, ध्यान देना, कैलकुलेशन है इसमें, है कैलकुलेशन है, तो मैं थोड़ा सा इसको छोटा करूंगा ताकि मुझे कैलकुलेशन के लिए क्या मिल पाए, जगह मिल पाए, है ना, इतने जगह में हम लोग कर लेंगे। देखो।
ठीक। चलिए चलिए हम लोग वापस से आ चुके हैं। तो सर वापस से आ चुके हैं और हम लोग ने क्या कहा था, हमने कहा था सर ये जो है सेलिंग प्राइस इनका है, है ना, हमको भी अदृश्य रूप से है, दृश्य रूप में आ सकते हैं, यस आ चुके हैं दृश्य में। तो पहले का सेलिंग प्राइस है ना, पहले का सेलिंग प्राइस हमें नहीं पता है कितने का बेचा है, जितने का भी बेचा हो, है ना, है ना, जितना भी इसका मूल्य रहा हो, इस पे इन्होंने क्या करा, बारह परसेंट लाभ कमाया, यानी कि इसका एक सौ बारह कर देंगे, यानी बारह परसेंट प्रॉफिट कमा रहे हैं बटा सौ। तो ये कितने को बिका, चौदह चौदह हजार सात सौ, चौदह हजार सात सौ चौरासी रुपए में। तो यहाँ से x को कैलकुलेट करेंगे तो x का मान निकालो फटाक से, काट दो बारह से, है ना, यहाँ से x का मान निकालिए, तब तक हम दूसरे के लिए सेलिंग प्राइस टू के लिए निकाल रहे हैं, x रुपए हम मान लेते हैं उसका मूल्य रहा होगा, इन्होंने दूसरे पे हानि बेचा, यानी कि बारह परसेंट हानि करेंगे तो अट्ठासी हो जाएगा सौ, फिर भी बिका कितने में, चौदह हजार सात सौ चौरासी पे, है ना। तो यहाँ से x का मान निकालिए फटाक से, इसका मान कितना आ रहा है फटाक से चैट सेक्शन बताओ सर, तेरह हजार दो सौ, ये कौन है, क्या नाम है इसका, हाँ तेरह हजार दो सौ, तेरह हजार दो सौ यहां से आया है ना, और इसका मान सोलह हजार आठ सौ आ रहा है, यस आना चाहिए। देखो पहली वस्तु इतने में बेचा, दूसरी इतने में बेचा, है ना, इन दोनों को जोड़ दो, इन दोनों की वास्तविक कीमत आ जाएगी, वास्तविक कीमत है ना, वास्तविक कीमत क्या है इसकी, तो आप कहोगे सर तेरह हजार और सोलह हजार और आठ सौ, इन दोनों को जोड़ो, तेरह हजार दो सौ और प्लस सोलह हजार आठ सौ, तो आठ सौ और दो सौ एक हजार हो गया, सोलह और ये चौदह हो गया तीस, तो टोटल इसकी वास्तविक कीमत थी तीस हजार रुपए, बेचा कितने में, उनतीस हजार रुपए में, तो घाटा हुआ कितने का हुआ, हानि, हानि कितने का हो गया भाई, वास्तविक कीमत इसकी थी तीस हजार रुपए, बेचा कितने में, उनतीस हजार पांच सौ अड़सठ में, माइनस कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा, यस आपका इसका छठे का राइट आंसर आ जाएगा तीन सौ अड़सठ रुपए, ऑप्शन नंबर बी, नहीं, नहीं, चार सौ बत्तीस, चार सौ बत्तीस आएगा, चार है ना, चार सौ बत्तीस आ जाएगा, है ना, दस में साइड के दो, चार सौ बत्तीस, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर। बहुत ही आसानी से इस सवाल के लिए कुछ स्टूडेंट था कि सर क्वेश्चन नंबर सिक्स बता दीजिएगा, हमने इसीलिए इसको, चलिए यस ठीक है, हाँ सर सी होगा, सी होगा, सी होगा, ठीक है ओके। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं गाइस, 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 सातवां सवाल और आसान सा सवाल, अभी मैंने इसको कह लीजिए इसी वीक में पढ़ाया था, क्रैश कोर्स में भी पढ़ाया था, एक वृत्ताकार त्रिज्या में पच्चीस परसेंट की वृद्धि के जाए। ट्रिक क्या बताया था, ट्रिक हमने बताया था क्षेत्रफल के लिए कि x plus y plus x y upon में हंड्रेड, एक्स का मान पच्चीस, वाई का मान पच्चीस, पच्चीस गुणे पच्चीस है ना, बटा में सौ, तो पच्चीस पच्चीस पचास और छह सौ पच्चीस, यानी कि पचास और छह सौ पच्चीस छप्पन दशमलव दो पाँच, छप्पन दशमलव दो पाँच, फटाक से आ गया, यस। चलिए क्वेश्चन नंबर एट पे आते हैं, आठवां सवाल, और, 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 और बहुत अच्छा, बहुत अच्छा है। देखो बिजली है, बच के रहना नहीं, झटका मारेगी पता नहीं चलेगा। एक बिजली के बिल में सत्ताईस परसेंट की छूट की जाती है, अभी भी इतने रुपए का भुगतान होना बाकी है। प्रारंभिक बिल कितना था, प्रारंभिक बिल हमें नहीं पता था, हम मान लेते एक्स रुपए है, इस पे सत्ताईस परसेंट की छूट कर दीजिए, क्या एक्स पे सत्ताईस परसेंट की छूट कर दीजिए, यानी सत्ताईस परसेंट की छूट करेंगे, तिहत्तर परसेंट इन्होंने जमा किया तो कितने भी हो गया, अट्ठारह सौ पच्चीस रुपए। कह रहा बिल कितना था, इसको निकाल दीजिए, है ना, एक्स की वैल्यू फटाक से इसमें आप कर सकते हैं सर पच्चीस सौ, है ना, ठीक है, इसको काट दो, पच्चीस सौ आ रहा है, एक्स का मान पच्चीस सौ, ऑप्शन नंबर सी। ये तो आसान सा सवाल है, प्रतिशत का है, एकदम बताया हुआ ये सब चीजें हैं, इस पे हमने दस बारह क्वेश्चन प्रैक्टिस किए थे। आइए, जिनका ऑप्शन नंबर सी था बिल्कुल सही है, दो संख्याएं हैं। देखो बहुत अच्छा सवाल ये है, ये सवाल आपको बनाने लायक था, है ना।
थोड़ा सा मैं छोटा करूं, दिख पाएगा? चलो मैं दोनों लैंग्वेज को टारगेट करता हूं। नौवां सवाल कह रहा दो संख्याएं हैं तीसरी संख्या से, तो हम पहले ऐसे कंडीशन में कहा था ना, पहले तीसरी को माना ना, तीसरी संख्या मान लेते हैं सौ है। कह रहा दो संख्याएं पचास और अस्सी परसेंट कम है, तो पहली क्या हो जाएगी, पहली पचास कम करोगे यानी कि इससे पचास कम करेंगे तो पचास ही आ जाएगा। दूसरी क्या हो जाएगी, दूसरी कह रहा है अस्सी परसेंट कम है यानी कि बीसी होगा तभी तो इससे अस्सी परसेंट कम है। कह रहा है कि दूसरी संख्या को पहले संख्या है ना, अच्छा ये पचास और अस्सी है तो ये दूसरी है, ये पहली है ना, इसको दूसरी लिखो, इसको पहली लिख दो, ये है दूसरी और दो संख्याएं तीसरी संख्या से इतना इतना है ना, ओके। कह रहा है कि दूसरी संख्या को पहले संख्या के बराबर करने के लिए कितने प्रतिशत, हाँ ठीक है, ये दूसरी है और ये पहली है, ठीक है। इन्होंने कहा दूसरी संख्या को पहली संख्या को बराबर करने के लिए, यानी 20 को अगर हम 50 करना चाहे तो कितना परसेंट बढ़ाना होगा, क्या 20 को अगर हम चाहते 50 हो तो कितने परसेंट बढ़ाना होगा, हमें नहीं पता, एक्स परसेंट बढ़ा दो कितना हो जाएगा, 50 हो जाएगा, है ना। 20 को हम मान लेते एक्स परसेंट बढ़ाए तो कितना हो गया, पहले तो जीरो से जीरो कट गया, यानी दो गुणे परसेंटेज हटाएंगे तो 100 हो जाएगा, 100 हो जाएगा, और यहाँ पे 5 है तो दो से पांच बार में पांच का गुणा 25 में करेंगे, है ना, पांच का गुणा 25 में करेंगे तो x का मान आ जाएगा कितने परसेंट, 25, यहाँ पे कितना था, देखो जीरो से जीरो कटा था, यहाँ पे दो जीरो था ना, तो पांच पच्चीस पच्चीस, दो सौ पचास, दो सौ पचास परसेंट, यानी कि सौ तो पहले ही होता, कहीं ना कहीं एक सौ पचास और बढ़ाना होगा। तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा गाइस, एक सौ पचास, यानी कि ऑप्शन नंबर ए, एक सौ पचास बहुत सारे स्टूडेंट का आ रहा होगा, यस हाँ बहुत अच्छा सर, एक सौ पचास। सर जूम कर दीजिए, कुछ स्टूडेंट का है कि सर जूम कर दीजिए, जूम कर दीजिए। देखो बीस को सीधे सीधे समझो बीस को पचास बनाना है तो इसको हमें एक सौ पचास परसेंट बढ़ाना होगा, जबकि इसे प्रारंभिक का एक सौ, दो सौ पचास परसेंट होगा, लेकिन बढ़ा कितना, एक सौ पचास की तो वृद्धि हुई है परसेंटेज में अगर लेंगे तो ये हो जाएगा, है ना। चलिए अब इसको कुछ स्टूडेंट को दिक्कत आ रही है हिंदी इंग्लिश में, लेकिन इतना भी मुझे नहीं लगता कि आपको इसमें ज्यादा दिक्कत आनी चाहिए, ताकि दोनों स्टूडेंट का काम हो जाए, इसलिए मैं इसको टारगेट किया हूं कि दोनों लैंग्वेज में रहे। देखो ध्यान से, लोकल ट्रेन दैनिक टिकट का मूल्य पचास रुपए है, है ना, अगर आप डेली जाते हैं तो एक टिकट का मूल्य कितना है, पचास रुपए, और मासिक पास ग्यारह सौ पच्चीस रुपए का है, है ना। अगर आप टिकट लेते हो, एक टिकट डेली खरीदते हो तो पचास रुपए, अगर आप पास बनवा लिए, पास बनवा लिए तो कितने का पड़ा, ग्यारह सौ पच्चीस रुपए का। कह रहा है कितने की बचत हुआ, अगर तीस दिन जाए, तीस दिन जाए तो यहां के हिसाब से पंद्रह तिया, है ना, पंद्रह सौ का ऐसे पैसा लग जाता था, ऐसे कितना लग रहा है, ग्यारह सौ पच्चीस का, बचत कितने का हो गया, इन दोनों का माइनस कर दो, बचत हो गया सर दस में से पांच गया पांच, नौ में से दो गया, नौ में से दो गया सात, है ना, चार, देखो ये हो गया चार, चार में से गया तीन, तीन सौ पचहत्तर रुपए का बचत है। कितने पे हुआ, पंद्रह सौ पे पर परसेंटेज निकाल दो, तीन सौ पचहत्तर रुपए है लेकिन प्रतिशत में पूछा है, तो पहले देखो पचास से तीन बार में, पचास से दो बार में, तीन से काटेंगे तीन एक कम तीन, तीन दूना छह, तीन पाँचे पंद्रह, एक सौ पच्चीस दूना, है ना। देखो ये हो गया आपका, ओके ओके ओके, कैलकुलेट कर लेने दीजिए। तो यहाँ पे देखो पचास से दो बार में, पचास से तीन बार में, तीन एक कम तीन, तीन दूना छह, तीन पचे पंद्रह, दो सौ पचास एक महीने की। अच्छा देखो ये तो आसान है यार, और आसान है। देखो हमने रुपए में निकाला तीन सौ कितना आया, तीन सौ पचहत्तर रुपए हमारा बचत हुआ, है ना। इन्होंने कहा कितने प्रतिशत की बचत हुआ, तो बचत गुणे सौ बटा प्रारंभिक मूल्य, क्या बचत गुणे सौ बटा में प्रारंभिक मान, प्रारंभिक मान इनका पंद्रह सौ लग रहा था, दो जीरो से दो जीरो सीधे सीधे कट गया, पांच से तीन बार में, या पंद्रह से डायरेक्ट काट दो, पंद्रह से काटोगे पंद्रह दूना तीस, सात बचा पंद्रह पचे पचहत्तर, पच्चीस परसेंट। कितने परसेंट की प्रॉफिट हो गई? आसान सवाल, बिल्कुल आसान सवाल कह लीजिए। RACEVA ACADEMY के स्टूडेंट ऐसा कोई नहीं होगा जो इस सवाल को ना कर पाए। बिल्कुल इनोसेंट लड़की, जय महाकाल। बिल्कुल सर मेरे पास दो फोन है इसलिए मेरा चार्जर ही खत्म नहीं होता है, प्रियांशु का ऐसा कहना है। टेंशन नहीं लेंगे, हम लोग इतनी चीजों को पढ़े हैं, एक एक सवाल RACEVA ACADEMY के कोचिंग क्लासेस से, पेड क्लासेस से डिट्टो, किसी का दो चार दस के बाद ही छोड़ो, सौ में सौ की गारंटी मैं दे, दे के गया था और आज सुबह ही चैलेंज किया था कि भाई इज्जत की बात है, देखते हैं क्या होता है। भगवान ने सुन ली, आपके सारे क्वेश्चन मैच कर गए। देखो इस सवाल को भी दोनों लैंग्वेज में ही रहने देते ताकि मुझे कैलकुलेशन में जगह मिल जाएगा, है ना। ओके, तो ये सवाल है आपसे कह रहा है एक वस्तु की कीमत में छत्तीस परसेंट का छूट, अगर ये सौ रुपए था तो छत्तीस परसेंट छूट कर दिए तो इसकी कीमत कितना हो गया, चौसठ रुपए हो गया। सीधे सीधे कह रहा है चौसठ रुपए को वापस से इसकी पुराने मूल्य में लाने के लिए कितने प्रतिशत की वृद्धि करनी पड़ेगी, है ना। तो देखो ये जो ग्यारह नंबर का सवाल है, ग्यारह नंबर का सवाल है, कह रहा है इसको वापस से पूरा पूरा लाना है, तो ये कितना हो जाएगा, सौ बटा सिक्सटी फोर गुणे सौ। इसको कैलकुलेट करके फटाक से आंसर बताइए कितना आ रहा है, है ना। देखो इसको वापस से हमें सौ के कितने प्रतिशत की वृद्धि चाहिए, तो कहीं ना कहीं छप्पन दशमलव दो पांच, है ना, छप्पन दशमलव दो पांच परसेंट आ जाना चाहिए आपका भी ऑप्शन नंबर ए। ये तो आसान सवाल था, है ना, हमें वापस से बढ़ाना है, है ना, तो छप्पन परसेंट हमें वृद्धि करनी पड़ेगी। आइए क्वेश्चन नंबर बारह पे आते हैं। एक, एक इसी कार्य को अट्ठारह दिन में कर सकता है। देखो बारह और तेरह बिल्कुल डिट्टो है, थोड़ा थोड़ा अंतर है, बारह समझ लेंगे तो तेरह भी कर लेंगे। कार्य और समय हमने लिखवाया था, अलग से बताया था। देखो ये भी सवाल क्लास से ही कहे, एक इसी काम को अट्ठारह दिन में, एक इसी काम को अट्ठारह दिन में, एक दिन में कितना करेगा, एक बटे अट्ठारह भाग।
उसे बारह दिन तक करता है। अगर ये बारह दिन तक किया तो ए ने कितना कार्य कर लिया, बारह बट्टे अट्ठारह, इतना कार्य कर चुका है, कार्य हो चुका है, है ना। करा शेष काम कितना बचा हुआ है, ए जितना काम कर चुका है यानी टोटल कार्य वन होता है, इतना कर लिया, यानी कि बारह बटे अट्ठारह घटा दो, कितना बचा अट्ठारह माइनस बारह, यानी कि छह बटे अट्ठारह, यानी कि एक बटा तीन कार्य क्या है अभी भी बाकी है, क्या है बाकी है। अच्छा करा एक बटा तीन कार्य बाकी है, बी अकेले पूरा करने को कितने दिन लेंगे, अगर बी एक कार्य को आठ दिन में, देखो बी की क्षमता है टोटल आठ दिन में, तो एक दिन में कितना करेगा, एक बटा आठ करेगा, है ना, एक दिन में, और टोटल कार्य कितना है एक बटा तीन, तो एक बटा तीन कार्य करना है और एक दिन में ये कार्य कर सकते हैं एक बटा आठ, तो इनको लग जाएंगे एक बटा चौबीस, यानी कि कुल समय लग जाएगा एक बटा चौबीस को उल्टा चौबीस दिन है क्या, option number B, option number B इसका सही हो जाएगा, है ना, ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल ही सही हो जाएगा, बिल्कुल। चलिए तेरह नंबर पे आते हैं, तेरह नंबर भी सवाल इसी तरीके का है, है ना, तेरह नंबर पे आते हैं, तेरह नंबर भी इसी तरीके से पूछा गया है। और तेरह नंबर चलो ये है, इस सवाल को आप बिल्कुल डिटेल उसी पैटर्न पे करेंगे और इसका मैं आंसर आपको बता दे रहा हूं, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा अट्ठारह दिन, कैलकुलेशन सेम उसी चैप्टर में, और नहीं आएगा तो जो वीडियो बताए हैं चैप्टर वाइज जाना, ये सवाल आपको मिल जाएगा, पढ़ाया हुआ सवाल hundred percent same to same पढ़ाया हुआ सवाल। अब बोलो ये तो चेंज नहीं, ये तो सवाल मैंने एकदम डिट्टो पढ़ाया था। इसको लिख सकते हैं कॉस स्क्वायर का स्क्वायर, इसको साइन स्क्वायर का स्क्वायर, क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं कॉस स्क्वायर का whole square minus sine square का होल स्क्वायर, है ना, पावर फोर पावर फोर को ये हो जाएगा एक ब्रैकेट में कॉस स्क्वायर प्लस दूसरे में साइन स्क्वायर, है ना, एक ब्रैकेट में, दूसरे ब्रैकेट में क्या हो जाएगा, यही चीज माइनस में, यानी कि cos square A minus sine square A, A plus B, A plus B, A minus B, cos square plus sine square theta one हो गया। ये है कॉस स्क्वायर। देखो सभी आंसर कॉस में है तो हम कॉस में लेकर आएंगे, साइन को बदल देंगे। अगर सभी आंसर साइन में रहते तो कॉस को साइन में बदल देते हैं। तो ये कॉस स्क्वायर ए रहने दीजिए, साइन स्क्वायर ए को लिखेंगे हम लोग, ब्रैकेट में होता है one minus cos square A, one minus cos square A होता है इसका फार्मूला। तो ये हो गया cos square A minus one और ये प्लस हो गया कॉस स्क्वायर ए, है ना, कॉस स्क्वायर। तो कॉस स्क्वायर और cos square, two cos square A minus one, two cos square A minus one, option number B हो गया। क्या option number B? Real question, बिल्कुल क्लास का ये मैच किया हुआ सवाल है गाइस, बिल्कुल चैलेंजिंग सवाल है और हंड्रेड परसेंट पढ़ाया गया ही सवाल है। देखो एक सवाल है, एक कार है, बहुत अच्छा, ये सवाल भी आपको सब चार कार्य समय और दूरी में है, है ना। बहत्तर की स्पीड से चलती हुई निश्चित दूरी को तय करने में नौ मिनट लेती है, है ना। बहत्तर की स्पीड है, है ना, पहले इनकी स्पीड कितनी थी, बहत्तर की है, कितने टाइम ले रहे हैं, नौ मिनट ले रहे हैं, है ना। तो आठ करे, इसकी चाल कितनी, पहले कितनी चाल थी, चाल बराबर होता है दूरी बटा समय, है ना। तो हमें दूरी नहीं पता है तो दूरी ही निकाल लेते हैं। क्या निकाल लेते हैं, दूरी।
दूरी बराबर होता है चाल गुणे समय, चाल है बहत्तर की, समय कितना ले रहे हैं? नौ मिनट, है ना। अच्छा, बहत्तर को हम क्या करते हैं, बहत्तर को हम लोग किमी प्रति घंटा को मीटर प्रति सेकंड में बदलने के लिए पांच बटे अट्ठारह से मल्टीप्लाई करते हैं। दो बार में छत्तीस बार में, है ना, तो पांच छह का तीस, जीरो पांच तीन पंद्रह तीन अट्ठारह, एक सौ अस्सी मीटर, है ना। टोटल डिस्टेंस कितनी थी? एक सौ अस्सी मीटर थी। करा अगर यही डिस्टेंस ये आठ मिनट में तय करने की चाहें तो इनको अपनी चाल कितनी बढ़ानी पड़ेगी, है ना। तो समय पूछा है, है ना, दूरी, चाल पूछा है। अब चाल कितना हो जाएगा, कहोगे चाल बराबर दूरी बटा समय, दूरी वही है, अब आठ मिनट में तय करना चाहते हैं, आठ मिनट में, है ना। अच्छा, आठ मिनट में हम वापस से इसको क्या करते हैं, किलोमीटर प्रति घंटा में बदल देते हैं, है ना, किलोमीटर प्रति घंटा में बदल देते हैं। तो एक चीज तो है गाइस कि हमें इस सवाल में जब हम इसको, जब हम इसको किमी प्रति घंटा में बदलेंगे, है ना, तो देखो आठ मिनट है तो, है ना, या इसको ही बदल दो अट्ठारह बटा पांच से गुणा करके, है ना। ओके, तो कितना आ जाएगा, ओके यस, एटी वन, एटी वन किमी प्रति घंटा, है ना। इसको हम लोग कैलकुलेट करेंगे, इक्यासी किलोमीटर प्रति घंटा आ जाएगा। तो पहले इनकी चाल कितनी थी, बहत्तर, अब इनकी चाल कितनी हो गई, इक्यासी हो गई। कितने का वृद्धि हुआ है, बहत्तर से इक्यासी में वृद्धि करेंगे तो कहीं ना कहीं नौ, नौ किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड इन्हें और बढ़ानी पड़ेगी अगर वो चाहते हैं कि नौ मिनट की जगह हमें आठ मिनट में ही तय कर ले। तो इसका ऑप्शन नंबर बी जिन्होंने भी किया है उनका पेपर का राइट आंसर हो जाएगा बी। देखो दो कारें हैं, दो कारें हैं, एक अपना डिस्टेंस कवर करती है। इन्होंने कहा साठ और एक सौ आठ किलोमीटर प्रति घंटे की गति से शहर एक से बी की ओर यात्रा करती है, यात्रा की दूरी की तुलना में दो घंटा से कम समय लगता है। ए से बी की तरफ जाती हैं ये साठ के स्पीड से और एक सौ आठ, एक सौ आठ है ना। कह रहा है कि यात्रा करने में दो घंटा से कम समय लगता है, साठ के स्पीड की जगह ये एक सौ आठ के स्पीड से आए तो दो घंटा कम समय, यानी कि समय का अंतर क्या है, समय का अंतर क्या है, दो घंटा। समय बराबर होता है दूरी बटा चाल, क्या, दूरी बटा चाल, तो दूरी तो वही है, मान लेते हैं एक्स, चाल कितनी है साठ, है ना, साठ, और दूरी वही है, चाल कितना है एक सौ आठ, बराबर समय कितना, दो घंटे लग रहा है। इसको सॉल्व कर दीजिए, एलसीएम लीजिए फटाक से, साठ और एक सौ आठ का एलसीएम, साठ और एक सौ आठ का एलसीएम लेंगे तो हो जाएगा पांच सौ चालीस, है ना, पांच सौ चालीस। साठ से भाग करेंगे तो ये हो जाएगा नौ बार जाएगा, नौ छक्का चौवन होता है, नौ यक्स, है ना, अट्ठारह तिया चौवन, है ना, ओके, पांच एक्स, पांच बार में जाएगा, बराबर दो है, तो नौ में से पांच घटाएंगे चार एक्स बराबर, इसका गुणा इधर कर दीजिए तो जीरो चार दूना आठ और पांच दूना दस, एक हजार अस्सी, चार से काट दीजिए, एक्स बराबर कितना गया, चार दूना आठ, दो लगा चार सत्ते अट्ठाईस, दो सौ सत्तर kilometre option number A, दो सौ सत्तर kilometre option number A, short form में इसको समझिए, है ना, क्योंकि डियर देखो हमें अभी रियल टाइम में बता रहे हैं इसलिए क्वेश्चंस को थोड़ा फास्ट में बताएंगे, लेकिन आप अगर ध्यान से समझेंगे तो बिल्कुल ये आपके लिए प्रैक्टिस है, प्री प्लानिंग है, है ना। ओके हेलो मनीष सर, चलिए ओके, कोई नहीं, हमारा क्या हुआ था ना, वो हो गया था, सारी चीजें डिस्चार्ज ये हो गया था, नहीं नहीं ये हो गया था। सत्रह नंबर ध्यान से पढ़ेंगे तो सत्रह नंबर का जो सवाल है गाइस, ये कह रहा है सात सेंटीमीटर के व्यास ठोस गोले को दो बराबर भागों में, है ना, दो बराबर भागों में, तो ये सवाल सत्रह नंबर का है ना। ओके, कहीं ना कहीं एक स्टूडेंट ने हमें, क्योंकि सवाल में डाउट था, ऑप्शन नंबर ए आ रहा था, ठीक है, इसका ए कर लेंगे, इस सवाल को हम लोग फिर से वापस से करेंगे, है ना, क्योंकि थोड़ा सा इसमें टाइम टेकिंग है, ठीक है। अट्ठारह पे हम लोग आते हैं, क्योंकि जिस सवाल में हमें टाइम कम है तो उसी वे में करेंगे। नब्बे सेंटीमीटर की परिधि है, कितने की, नब्बे सेंटीमीटर की परिधि और बीस सेंटीमीटर की चौड़ाई, आयत है, आयत है, बीस सेंटीमीटर की चौड़ाई, इसकी परिधि मतलब परिमाप कह दिया है, क्या कह लिया, परिमाप दे रखा है कितना, नब्बे, और इसका परिमाप क्या होता है, टू ब्रैकेट में लंबाई प्लस चौड़ाई बराबर नब्बे है, तो दो से काट दो, यानी कि लंबाई और चौड़ाई को जोड़ने पे कितना आना चाहिए, पैंतालीस, चौड़ाई का मान दे रखा है तो लंबाई कितना आ गया, एल बराबर बीस को उधर भेज दो, पैंतालीस माइनस बीस, यानी कि लंबाई की वैल्यू आ गई पच्चीस। आपसे कहा है इसका क्षेत्रफल, क्षेत्रफल का फार्मूला होता है लंबाई गुणे चौड़ाई, लंबाई कितनी है पच्चीस, चौड़ाई कितनी है बीस, पच्चीस दूना पचास, है ना, पचास, एक जीरो पहले से पांच सौ, पांच सौ, इसका क्षेत्रफल पांच सौ सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए अट्ठारह का। चलिए आइए क्वेश्चन नंबर उन्नीस पे आते हैं गाइस। उन्नीस नंबर बहुत ही खूबसूरत सवाल और पढ़ाया गया सवाल है ना, ये भी सवाल पढ़ाया गया है। एक सौ चौवन वर्ग सेंटीमीटर पृष्ठीय क्षेत्रफल वाले गोले का व्यास होगा, इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है फोर पाई आर स्क्वायर, ये दे रखा है एक सौ चौवन कर रखा है इसका व्यास, व्यास मतलब क्या पूछा है, टू are आपसे पूछा, टू are पूछा है, तो चार से काटो, चार से काटे चार तिहाई बारह, चार तिहाई बारह है ना, तीन बच, चार तिहाई बारह, तीन नहीं कटेगा पूरा पूरा। चलो हम लोग क्या करते हैं, काटते नहीं है, आर स्क्वायर बराबर निकालते हैं, यहां से आर स्क्वायर बराबर निकालते हैं। आर स्क्वायर बराबर क्या हो गया, एक सौ चौवन पाई नीचे आ गया, यानी कि पाई की वैल्यू होती है बाईस बटे सात, सात को ऊपर भेज दीजिए, और आर इस, ये फोर है ना, ये देखो हमने फोर पाई को नीचे भेज दिया, फोर और पाई, तो यहाँ से ये कट गया वैल्यू। अब ये कट गया तो आंसर आ गया। देखो ग्यारह से दो बार में काटे, यस सर, ग्यारह एक कम ग्यारह, चार बजा ग्यारह चौक चौवालीस, सात चौदह, अब दो से काट दिए चौदह को सात बार में, ऊपर सात और सात दो बार है और नीचे चार है तो चार को दो, यानी कि सात बटा दो का स्क्वायर, यानी कि आर स्क्वायर बराबर सात बटे दो का स्क्वायर, तो आर की वैल्यू आ गई सात बटा दो। आपसे पूछा था टू आर, यानी कि दो और गुणे आर की वैल्यू सात बटे दो है, दो से दो कट गया, आ गया इसका आंसर सेवन। डी, डी कोलावेरी डी हो गया है ना, कोलावेरी डी। आइए अगला सवाल, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन नंबर बीस कह रहा है सात सेंटीमीटर आधार बीस सेंटीमीटर ऊंचाई वाले बेलन को उसकी ऊंचाई से विभाजित करके एक समान बेलन बनाए जाते तो पृष्ठीय क्षेत्रफल है ना, पृष्ठीय क्षेत्रफल। देखो क्वेश्चन नंबर बीस का है ना, क्वेश्चन नंबर कुछ स्टूडेंट, कुछ स्टूडेंट जो है इसका राइट आंसर यस बीस का देखो, क्यों भाई बुरा मान गए क्या, चलिए आपके सामने है, जल्दी से आंसर करेंगे। ओके, कुछ स्टूडेंट आंसर कर भी रहे होंगे। यस गाइज, अगर आपने कहा है सर इस सवाल का राइट आंसर बीस नंबर का, देखो इसका मैं एग्जैक्ट अभी कंफर्म नहीं कर रहा हूं, लेकिन बी होना चाहिए है ना, बीस वाले को मैं छोड़ रहा हूं, बी होना चाहिए, तो बीस को अभी मैं होल्ड पे रखता हूं। अगर आपको आ रहा होगा तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर स्क्रीनशॉट लिए रहिए, आंसर करेंगे है ना, आंसर करेंगे। इक्कीस नंबर का सवाल, इक्कीस नंबर देखो बहुत ही आसान सवाल है। एक पासे को हमने कहा था कोई नहीं पढ़ाया, केवल RACEVA ACADEMY पे आपको प्रायिकता पढ़ाया गया है, जाके ऐप में देख लेना, डिट्टो सवाल वही है। एक पासे को फेंका जाता है, फेंक दो, सम संख्या, तो या तो सम संख्या दो आएगा या तो चार आएगा छह। आने की प्रायिकता, तो प्रायिकता पूछा है, प्रायिकता बराबर होता है कितनी संख्या है, तीन, टोटल छह में तीन चांसेस है कि सम संख्या आएँगे, यानी कि एक बटा तीन आंसर हो जाएगा। ठीक है। अच्छा, बावन ताश के पत्तों में से एक पत्ता निकाला जाता है, लाल कार्ड निकलने की प्रायिकता। देखो बावन में से, देखो ताश नहीं भी खेले हो तो जान लो चार तरह के पत्ते होते हैं, ईंट के, पान के, चिड़ी के और हुकुम के। या तो वो ब्लैक कलर में होंगे, तेरह तेरह के, देखो तेरह तेरह और तेरह और तेरह, चार चार पत्ते होते हैं, टोटल बावन पत्ते होते हैं। तो ये लाल होते हैं यानी कि रेड होते हैं, दो रेड होते हैं और दो क्या होते हैं, ब्लैक होते हैं, है ना। इन्होंने कहा है लाल, लाल कार्ड ऐसे खींचते हैं, बावन में से एक कार्ड खींचते कह रहे हैं लाल होना चाहिए, तो लाल कितनी संख्या, छब्बीस पत्ते लाल हैं और टोटल कितने हैं, बावन में से छब्बीस, यानी कि छब्बीस दूना बावन, यानी एक बटा दो चांस है, एक बटा दो चांस है ऑप्शन नंबर सी, बाईस का ऑप्शन नंबर सी।
बाईस का ऑप्शन नंबर सी है ना, बाईस का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। देखो इक्कीस भी प्रायिकता, बाईस भी प्रायिकता और माध्यिका बहुलक मैंने आज ही पढ़ाया है, है ना। आज माध्यिका पे सवाल किया था, बहुलक पे भी करवाया था, फिर से क्लास का ही सवाल है और आप बता सकते हो माध्यिका का फार्मूला। या तो बढ़ते क्रम में लिखो, है ना, बढ़ते क्रम में लिख दो। सबसे छोटा क्या है? चार है, उससे बड़ा क्या है? चार से बड़ा है सर छह। देखो चार है, फिर छह है, फिर सात है, ओके, सात से बड़ा क्या है? नौ है, नौ से बड़ा क्या है? हम्म, नौ से बड़ा क्या है? नौ से बड़ा है यहाँ पे चौदह, तो चौदह को लिखो, चौदह से बड़ा है पंद्रह, पन, है ना, चौदह से बड़ा है पंद्रह, पंद्रह से बड़ा है अठारह, अठारह को लिख दो, अठारह से बड़ा है इक्कीस, तो इक्कीस को लिख दो, इक्कीस से बड़ा है, इक्कीस से बड़ा क्या है भाई? इक्कीस से बड़ा है छब्बीस। देखो ऐसे संख्याएं मैंने जब पढ़ाया था तीन चार दिन पहले, तो हमने कहा था इसको गिन लिया करो कि जितना यहाँ पे उतना लिख लिया ना, कोई छूटना नहीं चाहिए। एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, टोटल कितने नंबर हैं? नाइन नंबर। एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, नौ पूरा लिख दिए। माध्यिका का फार्मूला होता है एन प्लस वन बाई टूवा पद, है ना, तो नौ एक दस, दस बटा दो, यानी कि कह लीजिए पांचवा पद इसका आंसर हो जाएगा, पांचवा पद। तो पांचवा पद क्या है? पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। अगर आप बी लगा के आए हो गाइस, देखो गाइस समझ में आ रहा है अगर, तो एक बार यार लाइक कर लो यार, लाइक कर लो। हाँ गूगल भाई सब लोग लाइक कर लो। देखो मेहनत इतनी है कि सोच लो भयंकर गर्मी हो रही है, सच बता रहे हैं, ईश्वर इसको जानते हैं कि कितनी चीजें, सब कुछ होने के बाद हम लोग बाहर थे, ऑफिस से फोन आया कि सर पेपर हो गया है, कुछ बच्चे फोन कर रहे हैं कि सर आपका क्वेश्चन डिट्टो मैच कर गया। हमने कहा उसका नंबर लिख लो, मैं उससे बात करूंगा। हम बाहर थे, ऑफिस से फोन आना, सर पेपर दे के आए हैं, पूरा सवाल करके आ गए, मजा आ गया। हमने कहा पूरा कैसे कर दिया? कहा सर कुछ सवाल मैं आप पढ़ाए थे नहीं कर पाए, लेकिन क्वेश्चन लगभग लगभग उसी जैसा था। हमने कहा चलो, तुरंत हम आए, तुरंत इसको पीडीएफ और उसका सोल्यूशन, है ना। तो ये चीजें बहुत ही शानदार है हमारे लिए। श्रृंखला का बहुलक, बहुलक मतलब जो सबसे ज्यादा बार हो। तो देखो यहाँ पे चार है, चार कितनी बार आया है? एक बार, दो बार, तीन और तीन बार आया हुआ है। और क्या है? तीन है, तीन कितनी बार आया हुआ है? एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार। तीन कितनी बार आया? चार बार। और क्या है? सात है, सात एक ही बार दिख रहा है, दो बार दिख रहा है, सात को मत गिनो। तेरह कितनी बार? एक बार, नहीं बार। नौ को गिनो, नौ, एक, दो ही बार आया। सबसे ज्यादा बार कौन सी संख्या है? तीन। कितनी बार आया? चार। तो बहुलक क्या हो जाएगा? थ्री हो जाएगा, क्योंकि ये सबसे ज्यादा बार आया है।
आज ही पढ़ाया था बहुलक, है ना, भूल मत जाना रे, बचपन का प्यार है ना, महीनों की पढ़ाई है, भूल मत जाना भाई साहब। इंजीनियर अशोक सर का चैलेंज ऐसे ही खाली नहीं जा सकता, है ना। कह लीजिए गॉड का दिया गया एक गिफ्ट है जो हम आपको आसानी से पहुंचा पा रहे हैं, है ना। वरदान है, गिफ्ट है, जो की चीजें जिस हिसाब से पढ़ाते हैं उसी हिसाब से आता है। साइन की वैल्यू दे रखी है, साइन थीटा बराबर होता है लंब बट्टा कर्ण, यानी कि लंब और कर्ण। हमने बताया था कि ये 24 और 25 हो तो ये 7 होगा। इन्होंने कहा टेन ए, टेन ए का मान कितना हो, टेन थीटा बराबर होता है लंब बटा आधार, यानी कि 24 बटा सात। अपॉन में कॉस ए, कॉस ए का मान होता है आधार बटे कर्ण, यानी कि आधार, देखो आधार बटे कर्ण, है ना, आधार क्या है 7 है, कर्ण क्या है 25 है। तो इसको वापस से ऊपर लेके जाएंगे तो 24 और ये 25 ऊपर चला जाएगा और ये 7 और 7 उनचास हो जाएगा। तो हो गया 24 गुणे पच्चीस, 24 गुणे पच्चीस और उनचास। यस, डिट्टो मैच कर गया, मजा आ गया। कॉट 210 अंश का मान, कॉट को लिख सकते हो 180 और प्लस 30, 180 प्लस में 30, 180 प्लस थीटा बराबर होता है कॉट थीटा, यानी कि कॉट 30 अंश का मान पूछा है, कॉट 30 अंश का मान होता है रूट थ्री। अब कितना आसान लोगे यार, एकदम मैच कर गया पूरा पेपर, मजा आ गया, है ना। देखो यार आज क्या बताएं, हम बहुत ही ज्यादा, बहुत ही ज्यादा खुश हैं क्योंकि हमारे सवाल डिट्टो मैच कर गया। मैं एक एक बार मैं बता दूं, कोई भी स्टूडेंट हो अगर वो चाहता है कि सर मुझे आपके यहां से अभी भी पढ़ना है, मेरी किस्मत खुल सकती है, तुरंत स्क्रीन पे नंबर चल रहे होंगे, व्हाट्सएप करो, कॉल करो या डायरेक्ट RACEVA ACADEMY के ऐप से ज्वाइन करो। क्या RACEVA ACADEMY के ऐप से तुरंत ज्वाइन कर लो, अभी ऑफर के थ्रू जुड़ पाओगे। पूरी तैयारी, पॉलिटेक्निक का फुल कोर्स चल रहा है, पॉलिटेक्निक का फुल कोर्स, कोई दिक्कत होती है तुरंत कॉल करो छियानवे इक्कीस चौरानवे अस्सी पच्चीस पे कि सर हमें आपका क्लास ज्वाइन करना है, या फिर nine six two eight double zero four seven zero eight पे आइए इसका सोल्यूशन। तो हमने बताया था एक नियमित बहुभुज है, बाह्य कोण और आंतरिक कोण, है ना। अच्छा एक है बाह्य, देखो हमको नहीं पता ये कैसा है, चलो जैसा भी होगा मान लेते कोई भी बहुभुज हो, तो अगर हम इसको मिलाए तो ये वाला कोण क्या होता है बाह्य, बाहर वाला, है ना, और ये वाला कोण क्या होता है यहाँ का, ये होता है अंत। तो हमें पता है कि इन्होंने जो कंडीशन दिया है कि आंतरिक कोण बाहरी कोण से 120 अधिक है, इन्होंने कहा है बाहरी कोण अगर x है तो ये 120 अधिक होगा, यानी कि x से 120 अधिक होगा, यही इनका कहना है। लेकिन आपको पता है अगर इन दोनों को वापस से मिलाओगे तो 180 होना चाहिए, यानी कि ax plus 120 और प्लस ये x जोड़ेंगे तो कितना होना चाहिए 180। तो 2x बराबर कितना हो गया 120 को माइनस कर दो, यानी कि टू एक्स बराबर साठ, तो एक्स बराबर कितना आ गया सर, तीस आ गया। एक्स का मान आ गया तीस। आपसे कहा है कितनी भुजाएं हैं, तो भुजाओं की संख्या है ना, कितनी भुजाएं हैं, भुजाओं की भुजा बराबर होता है तीन सौ साठ बटा बाह्य कोण यानी कि तीस, जीरो से जीरो, बारह तीन छत्तीस, बारह भुजाएं हैं। कितनी भुजाएं हैं, बारह भुजाएं, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्या पढ़ाया गया सवाल है, बिल्कुल पढ़ाए हैं, बिल्कुल पढ़ाया गया सवाल, ये कहीं नहीं मिलेगा, सिर्फ और सिर्फ RACEVA ACADEMY। देखो बहुत ही खूबसूरत सा सवाल, अट्ठाईस नंबर कह रहा बहुपद दिया है कि आर एक सीधी रेखा जो एक्स अक्ष को ठीक बिंदु पर प्रतिच्छेदित करती है। एक लाइन दे रखी है ना, देखो लाइन का समीकरण होता है x by A plus Y by B बराबर वन होता है, ये रेखा का समीकरण होता है। ये रेखा है थ्री एक्स बाई है ना, थ्री एक्स कह लीजिए थ्री एक्स माइनस टू या three x minus zero y, अपने से हम बढ़ा दे रहे हैं, क्या जीरो वाई को अपने से बढ़ा रहे हैं क्योंकि वाई का टर्म्स ही नहीं है, और दो को उधर भेज दे रहे हैं यानी कि जीरो, अरे सॉरी माइनस दो, दो को उधर भेज दिए तो ये प्लस दो हो गया। हमको इस इक्वेशन, ये इक्वेशन यही है, हमने बस अपने मर्जी से इसको वैसे लिखा, इसको इसके जैसा बताओ, यानी कि यहाँ पे सर वन बनाना होता है तो दो से भाग दे दो सब में, तो तीन बटा दो एक्स हो जाएगा, और ये तो जीरो है तो जीरो ही रहने दो, और यहाँ वन, तो आपका जो आंसर आ गया sir x by A, x by A, A के जगह पे क्या है दो बटा तीन, क्या है तीन बटा दो है ना, हमें चाहिए एक्स बाई ए, तो ए का मान कितना हो गया, देखो तीन बटा दो, ए का मान तुलना करेंगे तीन बटा दो आ जाएगा है ना, तीन बटा दो। अच्छा ये सर एक काम और करो, हमें पूछा है कि किस बिंदु पर प्रतिच्छेदित करती है, क्योंकि यहाँ पे y का गुणांक जीरो है तो y वाला टर्म्स जीरो होगा है ना। अगर आप रेखा पे दिखाएंगे तो ये बिंदु जो है a पे तीन बटा दो दूरी चली गई है और y पे जीरो है, तो इसका जो मैं आंसर आएगा वो आ जाएगा तीन बटा दो और कॉमा जीरो, तीन बटा दो, अरे सॉरी ये अपॉन करेंगे तो ये दो बटा तीन हो जाएगा, दो बटा तीन और कॉमा जीरो है ना, दो बटा तीन और कॉमा जीरो, दो बटा तीन कॉमा जीरो, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी है ना, option number C will be right हो जाएगा सर। दो बटा तीन, हाँ सर छब्बीस का वन बाई रूट थ्री होगा, नहीं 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 वन बाई रूट थ्री नहीं होगा, कैसे होगा, टेन का थोड़ी ना पूछा था, कॉट का पूछा था, और टेन एक सौ अस्सी में नहीं बदलता, पहले बता दे रहा हूं। देखो ये सवाल है, कह रहा है सर इस सवाल में और परवलय है यदि, देखो इसका मैक्सिमम मान कब होगा, जब ए का मान जीरो होगा तब तो ये जीरो ही हो जाएगा। ए का मान अगर हम जीरो से बढ़ा लेंगे तो मैक्सिमम होगा, ऊपर होगा यानी पॉजिटिव देगा, तो ए की value always and always greater than one हो जाएगा। उनतीस नंबर देखो, के का मान पूछा है, के का मान करा शून्यकों का योग छह, शून्यकों का योग होता है मूलों का योगफल माइनस बी बाई ए, है ना, माइनस बी बाई ए बराबर सिक्स दे रखा है, तो माइनस बी है ना, तो माइनस बी यानी कि माइनस में चार, ए का मान क्या है थ्री के बराबर में, अच्छा माइनस माइनस प्लस हो जाएगा बराबर छह, तो हम इसको कर देंगे है ना माइनस बी बाई ए। अच्छा बी का मान यहाँ पे क्या है थ्री, देखो यहाँ पे इस सवाल में फार्मूला सही है, माइनस बी बाई ए होता है, तो जब माइनस बी बाई ए लगाएंगे तो माइनस बी का मान यानी कि माइनस तीन और ए का मान दो है, बराबर ये छह दे रखा है, कितना दे रखा है यहां से देखेंगे थोड़ा सा, ये माइनस बी अपॉन में ए, तो बी का मान है थ्री के, थ्री के और ए का मान है टू बराबर छह है, है ना, तो ए का मान यहां से आ गया, के का मान क्या था छह दूनी बारह, बारह को तीन से भाग दे देंगे चार, ये माइनस माइनस कर देगा, के की वैल्यू आ गई गाइस चार, है ना, देखो तीन चार बारह हो गया, बारह को चार यानी कि B answer, option number B. तीस का, तीस नंबर का सवाल का राइट आंसर जो स्टूडेंट कह रहे हैं सर फोर होगा, बिल्कुल सही है, मैक्सिमम स्टूडेंट ने कर लिया है। एक अरे भाई आज सुबह का सवाल, आज जाके सुबह वाला वीडियो देखो, सुबह वाला सवाल आ गया, कह रहा समीकरण बनाओ, समीकरण बनाना हमने बताया था एक्स स्क्वायर मूलों का योगफल और बाहर एक्स माइनस मूल, प्लस गुणों का गुणनफल यानी अल्फा बीटा बराबर होता है जीरो, तो मूलों का योग दे रखा है दो यानी कि एक्स स्क्वायर और मूलों का योगफल यानी कि दो दिया है, बाहर एक्स रख दो, गुणनफल कितना दे रखा है वन बराबर जीरो। कौन सा मैच किया, ये ऑप्शन नंबर ए मैच कर गया इकतीस का, है ना। इसका कह रहा है कि शून्यकों का योग और गुणनफल है, शून्यकों का योग और गुणनफल है। देखो इस सवाल को भी देख लो, कह तो क्या बताया यार, मुश्किल से तीन सवाल कठिन थे, बाकी सब सवाल RACEVA ACADEMY का कह लो छापा हुआ सवाल है, जो हमने बताया था बिल्कुल वही सवाल है, है ना, बिल्कुल बताया गया सवाल आ रहा है, एकदम आसानी से एक एक क्वेश्चंस को फोड़ के आओगे तुम लोग और आए भी होगे। देखो इनके इसको ऐसे लिखो सिक्स एक्स स्क्वायर, एक्स का कोफिशिएंट नहीं है ना तो अपने से बना लो, क्या अपने से बना लो, मान लो कि जीरो एक्स है, क्या है जीरो एक्स और माइनस में फाइव बराबर जीरो। अब आप इनके शून्यकों का योग यानी कि मूलों का योगफल अल्फा प्लस बीटा बराबर लिखोगे माइनस बी बाई ए यानी कि जीरो बाई छह बराबर जीरो, तो शून्यकों का योग आ गया जीरो, गुणनफल यानी कि सी बाई ए, सी का मान है माइनस पांच और ए का मान है छह, तो जीरो आ गया और माइनस में पांच बटा छह आ गया, जीरो आ गया और माइनस में पांच बटा छह आ गया, बत्तीस का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, है ना। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं तैंतीस नंबर पे, और मजा तो बहुत है यार, क्या मजा बहुत है गाइज। एक बात याद रख लेना, जो जो RACEVA ACADEMY ने लिख दिया वही इतिहास है। पॉलिटेक्निक का इतिहास आप अपनी खुद को लिखोगे। ए बी ए और डी दे रखा है, करा सीरीज बताओ, पहली चार संख्याओं की सीरीज बना दो। तो देखो सीरीज बनाना कैसे, आपको पता है ए लिखेंगे पहली संख्या, डिफरेंस बढ़ाते जाएंगे, दूसरी संख्या क्या हो जाएगी, दस बढ़ा देंगे तो दस और दस बीस हो जाएगा, इसमें दस और बढ़ाओ तीस हो जाएगा, इसमें दस और बढ़ाओ चालीस हो जाएगा, इसमें दस और बढ़ाओ, ये ऐसे सीरीज चलती जाएगी। इन्होंने कहा पहले चार बताओ, लो पहले चार, दस बीस तीस और चालीस, है ना सर। कमेंट के लिए हमें एक दे दीजिए, कमेंट के लिए हमें वो दे दीजिए। हाँ ये ऑफ हो गया, इसको लगा लीजिए, है ना। तुम लोग इतनी फास्ट आंसर किए कि मजा आ गया। और कह रहा है कौन सा पद अठहत्तर है, महाजी मान लेते हैं एनवा पद अठहत्तर है। इसका फार्मूला अभी इस वीक से, एक बात याद है आपको कि हमने कहा था ना लास्ट में जो पढ़ा देंगे बस वही आएगा। इसी वीक से कह लीजिए ती तो तीन ही चार दिन का सब सवाल, आज के क्लास से कई सवाल मैच किए हैं। आज देखो ए एन बराबर हमने फार्मूला बताया था, होता है A plus N minus one into D. A N का मान दे रखा है सेवेंटी एट, रख दो। पहला पद कितना दे रखा है थ्री, रख दो, प्लस एन माइनस वन और डी का मान तीन से आठ गए पांच का डिफरेंस, आठ से तेरह गए पांच का, यानी कि पांच का डिफरेंस है। तीन को इधर लेकर आएंगे, अठहत्तर में से तीन घटाओगे तो पचहत्तर हो जाएगा, है ना। एन माइनस वन और बटा में पांच, पांच से काट दो पंद्रह बार में, तो ये हो गया पंद्रह, और एक को इधर भेज देंगे यहाँ पे एन, एन का मान कितना आ गया सोलह, सोलहवां पद है। ऐसे ऐसे सीरीज लिखते जाओ लिखते जाओ, सोलहवें नंबर पे क्या आएगा अठहत्तर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। <laughs> हाँ, ऑप्शन नंबर डी। हमें तो कह लो यार बहुत ही आज हमें जिंदगी में बहुत प्राउड फील हो रहा है। किसी एपी का दूसरा पद, दूसरा पद यानी कि ए पहला होता है दूसरा प्लस, यानी कि ए प्लस डी बराबर कितना है तेरह दे रखा है। पांचवा पद यानी कि पांचवा पद क्या होगा A plus four D, A plus four D बराबर पच्चीस दे रखा है। करा है सातवां पद, सातवां प्लस यानी कि ए प्लस सिक्स डी पूछा है, सातवां पद यही होगा, पहला पद ये होता है, अगर सातवां पूछेगा तो सिक्स डी, पांचवा पूछेगा तो फोर डी, ऐसे बढ़ाते रहेंगे। यहां से डी की वैल्यू बस चाहिए क्योंकि ए का मान हमें पता है। इन दोनों को क्या करो घटा दो, इन दोनों को घटाओ, माइनस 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 खत्म। डी में से फोर डी को घटाएंगे माइनस में थ्री डी, तेरह में से पच्चीस को घटाएंगे तो प-, दो आ गया और एक आ गया बारह, डी का मान आ गया सर चार, यहाँ पे रख दो ना, तो ए का मान दे रखा है पहला पद तेरह है, तेरह और डी का मान छह और चार, छह चौको चौबीस है ना, चौबीस में तेरह जोड़ेंगे, चौबीस में तो आ जाएगा सैंतीस, सी आ जाएगा पैंतीस का ऑप्शन नंबर सी। चलिए अगला सवाल, अगला सवाल आमो, अगला सवाल गाइस गाइस गाइस, एक एक सवाल पढ़ाया गया है ना, चौथे चैप्टर में पढ़ाया था ये सवाल। ए प्लस बी इसका होल स्क्वायर कर दो, इधर भी इधर भी, इसका स्क्वायर करोगे तो होता है A square plus B square plus C square plus two A B plus B C plus C A बराबर नौ का स्क्वायर इक्यासी। ये पूछा है, ये बत-, टू और ए बी सी की का मान दे रखा तेईस बराबर में एट्टी वन, इसको उधर भेज दो, ये वापस से यहाँ पे हो जाएगा एट्टी वन, और इसको उधर भेजेंगे तो माइनस में आ जाएगा दो तीन छः और दो दूना चार, छियालीस, इक्यासी में से छियालीस मानो, ग्यारह में से छह गया पाँच, सात में से चार, चार को घटाए तीन आ गया, पैंतीस आ गया, ऑप्शन नंबर ए। अब क्या चाहिए, अब क्या चाहिए, अब इस सवाल में देखो पूछा है सर बता दीजिए नीचे दी गई आकृति में शून्यकों की संख्या एफ एक्स में कितने जीरो आ रहे हैं, कितने जीरो आ रहे हैं, कितने जगह पे ये ग्राफ जीरो को टच कर रहा है। देखो जीरो को टच, यहाँ पे जीरो हो गया, फिर यहाँ पे जीरो हो गया, यहाँ पे तीन जगह जीरो हो रहा है, यानी कि इसका मान तीन हो जाएगा, है ना, तीन जगह जीरो हो रहा है। शून्यकों की संख्या कितनी मिल रही है, तीन। आइए अगला सवाल, तीन चरणों में रैखिक समीकरण की एक प्रणाली असंगत है, है ना, असंगत है तीन चरणों में। चलिए बहुत सारे स्टूडेंट आंसर साथ ही साथ कर रहे हैं, मजा आ रहा है सर, थ्री होगा, थ्री होगा, थ्री होगा, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, एकदम right answer guys, fast way में आंसर करेंगे। रुको मैं तुम्हारा चैट इसमें भी पढ़ लेता हूं। यस यस यस, बहुत अच्छा। हाँ प्रचार को पहले देखते हैं, है ना, प्रचार को पहले देखते हैं, ठीक है। कितना आ रहा है, कित-, एक मिनट, प्रचार, ये यूट्यूब जो है ना हर बार प्रचार है, खोलो तो पहले प्रचार दिखाएगा, फिर कहेगा प्रचार के बाद सर आपका वीडियो दिखाएंगे। अड़तीस नंबर का कुछ स्टूडेंट का सर सी आएगा, सी आएगा, सी आएगा, कुछ कह रहे थी, है ना। तो अड़तीस नंबर को अब कह देखो, तीन चरों में रैखिक समीकरण की एक प्रणाली असंगत है, उनके विमाएं केवल एक बिंदु प्रतिच्छेदित करे। कह लीजिए कि ये सवाल आप ही के लिए है और इस सवाल का आंसर आप करेंगे। हमें एच डब्ल्यू में दिया है, थोड़ा सा हमें डाउट है, रीचेक करना होगा और आप करेंगे अगर आएगा तो, नहीं आएगा तो फिर हम तो हैं ही, ग्रुप हमारा है ही। एक बीजगणितीय व्यंजक को जिसमें केवल एक पद हो कहलाता है। देखो एक पद हो तो मोनो, दो पद हो तो द्विपद, तीन पद हो तो है ना ट्राइनोमियल। तो इसका तो सीधे सीधे एक को मोनो बोलते हैं, डाई बोलते हैं, ट्राई बोलते हैं, तो बात एक ही है, मोनो मतलब एक, ड्राई मतलब दो पद, तीन पद, तो इसका आंसर सीधे सीधे आंसर ही है कह लीजिए। मोनो मतलब जिन्होंने ए लगाया सही है। ये जिसका भी पेपर है ना बहुत ही बेहतरीन स्टूडेंट है, एकदम एकदम सही आंसर किया है। समीकरण को कितने हल हैं, देखो अद्वितीय ड, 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 ए वन का मान निकालो, देखो यहाँ पे लिखो A one B one C one और A two B two C two, मैं लिख देता हूं। ए वन का मान है वन, बी वन का मान है टू, सी वन का मान है माइनस में फाइव। दूसरे वाले से लिखो माइनस में चार, माइनस में आठ और बीस। तो गाइस एक चीज ध्यान देना, हम अगर A one by A two करें, A one by A two करें, और b one by b two करें और c one by c two करें, देखते हैं क्या ये बराबर आती है। A one by a two, a one का मान है वन, ए टू का मान क्या है माइनस में चार, बी वन का मान है, बी वन का मान है दो और बी टू का मान है माइनस आठ, माइनस में आठ, काटोगे तो माइनस एक बटा चार ही आएगा, यानी A one A two B one B two बराबर आ गया। अगर हम सी वन सी टू रख के देखें, सी वन का मान है माइनस में पांच, सी टू का मान है बीस, माइनस एक बटा चार। सर इसका भी, इसका भी, इसका, यानी ये तीनों इक्वेशन सेटिस्फाई हो रहे हैं और इस इक्वेशन को बोलते हैं कब, जब अनेक हल, अनेक हल मतलब मेनी सॉल्यूशंस, इस इक्वेशन के इन्फिनेटिव सॉल्यूशंस या कि many solution, option number C हो जाएगा। क्या सी आपका सही हो जाएगा। कैसे आया? क्योंकि सभी कंडीशन बराबर हो रहे हैं, है ना। ये रस आपको डिट्टो पढ़ाया हो गया, हमने कई बार कहा रैखिक द्विघात समीकरण पढ़ लो, पढ़ लो, पढ़ लो, आपने पढ़ लिया और काम बन गया, है ना। आप देखो ये नॉर्मल नहीं है यार, आपकी चीजें इतनी तरीके से मैच कराना ये बहुत ही बेहतरीन बातें हैं। समांतर हैं तो के का मान, समांतर के लिए कंडीशन हमने कई बार लिखवाया कि एम वन बराबर होता है एम टू, लिखवाया था परसों के वीडियो में भी दिखवाया था, आ गया। एम वन निकालता है प्रवणता, प्रवणता का फार्मूला आपको बताया था, प्रवणता बराबर होता है माइनस में एक्स का गुणांक अपॉन में वाई का गुणांक। तो एम वन के लिए प्रवणता लिखो, इस वाले लाइन के लिए प्रवणता, तो एम वन का मान कितना हो जाएगा, मैं डायरेक्ट एम वन का मान लिख लिया, माइनस में एक्स का गुणांक यानी कि थ्री, वाई का गुणांक यानी कि टू के बराबर एम टू, एम टू यानी इस वाले के लिखे देखो माइनस एक्स का गुणांक यानी कि टू, वाई का गुणांक यानी कि फाइव। हाँ, तो हम यहां से के को, इन दोनों को सॉल्व करके के की वैल्यू निकालो, तो देखो पांच का इधर माइनस से माइनस पहले कट कर दो, पांच तिहाई पंद्रह, यहाँ पे हो गया पंद्रह, पांच तिहाई पंद्रह और दो नीचे आ गया यानी कि चार हो गया, के का मान आ गया, के का मान आ गया पंद्रह बटा चार, ऑप्शन नंबर बी हो गया गाइस, ऑप्शन नंबर बी। अगर आप आज अपना एग्जाम लिखे होंगे तो RACEVA ACADEMY के कलम से लिखे होंगे, सारा का सारा सवाल मैच करा दिए, है ना। एक आध सवाल को छोड़ दो, थोड़ा बहुत भौकाल मार देते हैं कभी कभी, लेकिन रियलिटी हमने कहा क्या था, 95% तक मैच हुआ है। एक दो सवाल ऐसा नहीं कि वो भी पढ़ा नहीं हुआ है, है ना, वो भी मैं प्रूव कर दूंगा, लेकिन 95 तक हाँ थोड़ा बहुत चलता है यार। जब 100 में पंचानवे सवाल मैच करा दिए तो उसको कह सकते हैं पूरा का पूरा मैच कर गया, है ना। अब वो भी विदेश से नहीं आया, हमारे पढ़ाई में ही से। रैखिक समीकरण के युग्म समीकरण दूसरा समीकरण है, इस पे आधारित अगर इस इक्वेशन में दो से गुणा कर दो, दो से गुणा कर दो तो दो तिया छह, दो पंजे दस और दो दूना चार, ये लो, इस तो डिट्टो कह लीजिए इक्वेशन का बदल, बदल दिया है और डिट्टो ऐसा सवाल करवाया गया था। 42 का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा गाइस।
चलिए तिरालीस, तिरालीस नंबर क्या है, देखो तिरालीस नंबर फार्मूला है, फार्मूला बताया था रैखिक समीकरण को हल करने की कितनी विधि है, तो इसको आप प्रतिस्थापन विधि से भी हल करते हो, क्रॉस गुणनफल बताए थे, उन्मूलन, अगर दो मैच कर गया तो यानी कि इसका right answer option number D हो जाएगा, all of this option number D, option number D will be right हो जाएगा, है ना। 44 कह रहा है एक इक्वेशन है, इस इक्वेशन में आप हमें बताओ कि इसके शून्य क्या है, है ना, इसके शून्य यानी कि अगर इनके मूलों का योगफल अल्फा प्लस बीटा करेंगे तो मूलों का योगफल होता है माइनस बी बाई ए, यानी माइनस नाइनटी नाइन बाई ए का मान वन है, यानी माइनस नाइनटी नाइन आना चाहिए। और मूलों का गुणनफल यानी कि अल्फा इंटू बीटा बराबर सी बाई ए, यानी कि एक सौ सत्ताईस बाई ए। और 127 कैसा है, पॉजिटिव है, और ये कैसा है, निगेटिव है सर। ट्रिक समझना, ये मूल ऐसे होने चाहिए कि इनको गुणा करने पे पॉजिटिव आना चाहिए। तो दो कंडीशन, या तो ये प्लस अल्फा भी प्लस हो और ये भी प्लस हो, तभी ये आंसर पॉजिटिव में आएगा, या तो ये निगेटिव हो और या भी ये निगेटिव हो, तभी प्लस में आएगा। दो ही शर्त होते हैं कि पॉजिटिव आंसर आए। आंसर यहाँ पे पॉजिटिव, या तो दोनों संख्याएं प्लस प्लस होंगी या तो दोनों संख्याएं माइनस माइनस होंगी। एक बात क्लियर हुई। अब यहाँ पे देखा है कि इनका गुण योगफल क्या है, माइनस में, यानी एक संख्या अगर हम माइनस ले ले, है ना, मान लेते हैं कि हम पहली संख्या भी माइनस है और दूसरी संख्या भी माइनस है, तो माइनस माइनस भी माइनस आता है क्योंकि आंसर माइनस है, और माइनस माइनस का गुणा करेंगे तो प्लस, यानी कि दोनों संख्याएं क्या है, अल्फा भी माइनस है बीटा भी माइनस है, अल्फा भी माइनस है बीटा भी माइनस, तो दोनों संख्याएं क्या है, नकारात्मक है। इन हमारे स्टूडेंट का थोड़ा सा मिस्टेक हो गया था, आपने समझा कंडीशन कैसे सेटिस्फाई हुई। अगर दोनों हम नकारात्मक रखेंगे तभी पॉजिटिव आएगा और दोनों नकारात्मक रखेंगे तभी नकार। आपको सर एक पॉजिटिव ले लेंगे एक निगेटिव, एक पॉजिटिव एक निगेटिव लोगे तो आंसर भी यहाँ निगेटिव आने लगेगा, आंसर बी हो जाएगा, है ना, समझ गए? यस। देखो अगला सवाल, बिंदु की दूरी है एक्स अक्ष से बिंदु की दूरी, वाह पढ़ाया गया सवाल, बिंदु के बीच की दूरी निकालना तो कई सवाल मैंने कराया है यार। बिंदु की दूरी एक्स अक्ष से बिंदु, मान लेते हैं यहाँ पर कोई बिंदु P है जिसका पॉइंट है टू कॉमा थ्री, यानी एक्स एक्सिस पे कितना गया है, दो गया है, है ना, इसको मिला दो। वाई इस पे कितना गया है, तीन तक गया है, है ना, इसको अगर हम मिलाएंगे तो ये पॉइंट मिला। इससे कहा है ये होता है एक्स एक्सिस, इधर वाई एक्सिस। एक्स अक्ष से दूरी, एक्स अक्ष से ये कितनी दूरी है भाई, ये कितनी दूरी है, ये तीन है तो ये भी तो तीन होगा, तो एक्स अक्ष से दूरी कितनी आ गई, तीन आ गई, कितनी आ गई, तीन आ गई, है ना। बहुत अच्छा, बहुत ही अच्छा। समांतर चतुर्भुज का चौथा शीर्ष, है ना, देखो मैं तुमको फार्मूला बता देना हूं, आसानी से हो जाएगा। समांतर चतुर्भुज है, है ना, ए बी सी डी निर्देशांक दे रखे हैं। ए के निर्देशांक क्या है, माइनस टू थ्री, बी के सिक्स सेवन, सी के एट थ्री और डी के, डी के क्या है, डी का पूछा है एक्स वाई, तो डी की वैल्यू कह लीजिए पूछा है। देखो तो मैं बताऊं डी की वैल्यू कैसे निकालोगे, ए बी की प्रवणता लिखो, मैं लिख दूं ए बी की प्रवणता बराबर होगा ए बी की प्रवणता बराबर ए बी की प्रवणता बराबर सी डी की प्रवणता, सी डी की प्रवणता है ना बराबर होगा, इससे निकालेंगे। अच्छा प्रवणता निकालने का मैं तुमको फार्मूला बता दे रहा हूं। प्रवणता निकालने का फार्मूला होता है y two minus y one upon में x two minus x one, जब निर्देशांक दिए हो, है ना, एक्स टू माइनस में एक्स वन। तो इन दोनों की प्रवणता निकाल सकते हो, इन दोनों के भी, क्योंकि x one y one x two y two है। इसी तरीके से इन दोनों को निकालेंगे, एक इक्वेशन बनेगा। इसी तरह अब ए डी और बी डी इसकी निकालेंगे, दो इक्वेशन मिलेगा। इन दोनों को सॉल्व करके एक्स और वाई की वैल्यू निकालेंगे, है ना। 46 का बिल्कुल ये कौन है, बहुत ही खूबसूरत सा आंसर दे रहे हैं एक हमारे लल्लन टॉप स्टूडेंट, कह रहे हैं सर इसका आंसर सी हो जाएगा। हमें नहीं पता, हम बस आपको आंसर बता दे रहे हैं। हमारे पास जो स्टूडेंट आंसर कर रहे हैं 46 का कि सर इसका आंसर बी हो जाएगा, यानी जीरो कॉमा माइनस वन। हालांकि इसको मैंने सॉल्व कर दिया है, लेकिन आपका टाइम ज्यादा लेगा, तो आपको मैंने तरीका बता दिया, आप आंसर कर लेंगे। अगर बहुत डिमांड होगी तो कर भी देंगे, लेकिन आप समझ लीजिए ऑप्शन नंबर बी आएगा, ठीक है। ओके ओके ओके, आइए 47 पे आते हैं। और, और, और 47 का जो राइट आंसर है गाइस, 47 का समद्विभाजक करते हैं तो बिंदु है, समद्विभाजक यानी कि एक रेखा है उसको दो भागों में बांट दो। एक रेखा है, इसका नाम दे दो ए, इसका नाम दे दो बी। समद्विभाजक मतलब बीच में बांट दो। ए का निर्देशांक दे रखा है माइनस टू और माइनस फाइव, बी का निर्देशांक दे रखा है टू और फाइव। कर रखा है समद्विभाजित यानी कि ये एक्स और वाई की वैल्यू पूछा है, तो एक्स का मान कितना हो जाएगा, इन दोनों को जोड़ के दो से भाग दो, यानी कि दो और माइनस दो को जोड़ के दो से भाग दे दो, आ जाएगा। माइनस पांच और पांच को जोड़ के दो से भाग दे दो, दूसरा आ जाएगा, है ना। तो देखो माइनस दो, जीरो में दो से तो जीरो कॉमा जीरो आ गया यार। एक्स वाई की वैल्यू जीरो कॉमा जीरो आ गया, क्योंकि टोटल वैल्यू ही जीरो हो जा रहा है। जीरो में कुछ से भाग दो जीरो ही आएगा, तो इसके निर्देशांक क्या हो गए, जीरो कॉमा जीरो हो गए। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। इस स्टूडेंट ने भी सही लगाया है। The point, देखो ये सवाल बहुत ही फिर से है ना, ए बी सी <laughs> हमने इस सवाल पे दावा किया था कि ये सवाल दुनिया की किसी कीमत में नहीं रुक सकती, ये आएगा। याद है किसी को? बोलो कि हाँ सर आपने कहा था, कम से कम 20 बार बोला हूंगा इस सवाल को, 20 बार करवाया भी हूं, बताए थे ये सवाल आएगा, संरेख आएगा आएगा। यस सर, टू ए बराबर बी। सर यूपी का एग्जाम भी इतना अच्छा आएगा तो मजा आ जाएगा, भगवान से यही दुआ है आप यूपी का एग्जाम भी इतना अच्छा आ जाए, सब कृपा है प्रभु की, है ना, कोई बात नहीं। यस सर कहा था आपने, मा-, मानस त्रिपाठी कराए, यस सर कहा था आपने, है ना, करवाया था बहुत बार आपने, अमन भी कहा है। देखे कमेंट आप रियल ला के देख लो यार, ये हमारे घर के स्टूडेंट नहीं है, इंडिया के कोने कोने से पढ़ रहे हैं। देखो इसके लिए हमने कहा था इसको एक्स वन मानो, इसको वाई वन मानो, है ना, ये बी है, इसको एक्स टू मानो, इसको वाई टू मानो, इसको एक्स थ्री मानो, इसको वाई थ्री मानो। ऐसे जब संरेख हो तो संरेख के कंडीशन में त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, जीरो होता है। और त्रिभुज का क्षेत्रफल का फार्मूला होता है ये X one Y two minus Y three और प्लस एक्स टू ब्रैकेट में Y three minus Y one और plus X three, X three, X three bracket में Y one minus Y two. तो देखो दो का गुणा यहाँ जीरो होगा तो लिखो दो का गुणा जीरो में कर दो, खत्म हो गया जीरो ही। एक्स वन का मान कितना है, वन है, वाई टू का मान कितना है, जीरो है, वाई थ्री का मान कितना है, बी है, रख दो जीरो माइनस बी हो गया। एक्स टू, एक्स टू का मान कितना है भाई, एक्स टू का मान जीरो है, तो यहाँ पे जीरो रखेंगे तो ये टोटल जर्म ही जीरो हो जाएगा, इसलिए हम इसको नहीं लिखेंगे। एक्स थ्री, एक्स थ्री का मान कितना है सर, ए है, Y one minus Y two, Y one का मान है टू और वाई टू का मान है जीरो, तो टू माइनस जीरो। तो देखो ये है जीरो, वन का गुणा बी में करेंगे तो माइनस बी, ये तो जीरो हो गया, हटा दो, ए का गुणा टू में करोगे तो टू ए हो जाएगा। तो हम क्या करते हैं, बी को इधर लेकर आते हैं, तो टू ए उधर ही है और बी है इधर है, टू ए बराबर आ गया बी, टू ए बराबर आ गया बी, टू ए बराबर आ गया बी। सुकून की नींद लेना, झारखंड वाले, झारखंड के हर एक कोने कोने में अमन सुकून होना चाहिए, है ना। RACEVA ACADEMY आपके साथ है गाइस, मजा आ रहा है तो वीडियो को कर देंगे लाइक और चैनल को करेंगे सब्सक्राइब। अगर पूरी तैयारी करना है आपको, आप चाहते हैं सर मेरा भी कल्याण हो जाए आपके चैनल से, मैं देर करता नहीं, देर हो जाती है, आपकी देर अगर हो चुकी है तो भी मौका है, अभी भी इतना पढ़ा देंगे। ये सारा कुछ लास्ट के सात दिन में मैं पढ़ाया हुआ हूं, मैराथन क्लासेस, महा मैराथन क्लासेस सब कुछ दिया हूं। एक वृत्त की दो त्रिज्याओं के बीच का कोण है, एक वृत्त की दो त्रिज्या, पहली त्रिज्या दूसरी त्रिज्या, बीच का कोण है एक सौ दस, सिरों पर स्पर्श के बीच का कोण है, कह रहा है त्रिज्या के सिरों पर स्पर्श रेखाओं के, यहां पे एक स्पर्श रेखा है, और एक यहाँ पे स्पर्श रेखा है। कह रहा है आप ये कोण बताओ, ये कोण कितना होगा। तो एक बात बताओ, स्पर्श रेखाएं कितने अंश का कोण बनाती हैं? नब्बे अंश का सर। कितने अंश का? नब्बे। ये भी नब्बे है ना, नब्बे हुआ। और ये एक तरह से ए, ये, ये और ये चतुर्भुज है, तो नब्बे और एक सौ दस और ये नब्बे और ये मान लो एक्स है, तो इसको जोड़ने पे तीन सौ साठ आना चाहिए ना, यानी कि एक्स बराबर कितना हो गया तीन सौ साठ और नब्बे और एक सौ दो सौ और दो सौ नब्बे, दो सौ नब्बे का माइनस कर दो, तो तीन सौ साठ में से दो सौ नब्बे का माइनस करोगे तो कितना आ जाएगा, सत्तर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। क्या बात है सर, कहाँ थे आप? कृपया करके मेरा मोबाइल डाटा ऑन हुआ होता उस समय जब आप पढ़ा रहे थे तो हमारे भी क्वेश्चन इतने हो गए होते सही, है ना। लास्ट वन सवाल, और इस सवाल को भी मैंने बताया हुआ है, एक वृत्त के केंद्र से पांच सेंटीमीटर की दूरी पर एक बिंदु ए से स्पर्श रेखा की लंबाई चार है। एक बिंदु है से पांच सेंटीमीटर की दूरी, यहां से पांच सेंटीमीटर की दूरी पर है ना, स्पर्श रेखा की लंबाई चार है। यहां से एक स्पर्श रेखा ऐसे जा रही है, स्पर्श रेखा जा रही है, तो यहां तक की जो लंबाई है चार है। तो मैं बता दूं तो भाई साहब ये दूरी कितनी होगी, ये अगर पांच है, ये चार है, तो ये कितना आ जाएगा, थ्री आ जाएगा। मामला finish, that's all my lord. मैंने अपने सारे केस प्रेजेंट कर दिए और अब आपकी बारी है। हर एक स्टूडेंट जो RACEVA ACADEMY का होगा, कमेंट बॉक्स में जरूर बताओ कि हाँ सर आपका सवाल हंड्रेड परसेंट मैच किया है, मजा आया है, चाहे वो यूपी का हो बिहार का हो, मैंने तो सबके लिए यूट्यूब पे करवाया ना। अगर सब कुछ मैच कर गया तो इंतजार किसका है, है ना, इंतजार किसका है। आप भी पढ़ो और आगे बढ़ो। ये पेपर, ये ओरिजिनल पेपर मैं टेलीग्राम में डाल दूंगा RACEVA ACADEMY के, और अगर आप वहीं से डाउनलोड कर सकते हैं RACEVA ACADEMY के टेलीग्राम से। अच्छा एक बात और मैं बता दूं, ये पेपर आप जैसे ही डाउनलोड कर लेंगे, इस पेपर का ओरिजिनल पीडीएफ हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज में, और उसका इसकी, इस पेपर में आंसर की नहीं है तो मैं आंसर की बनवाऊंगा, आंसर की भी लगा रहेगा, आप डाउनलोड कर लेना, अपने दोस्तों को भेज देना, या फिर थोड़ी देर बाद देखेंगे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिलेगा। तो सर मेहनत तो आपने बहुत किया सर, जब भी आप बोलते हो आपके जीभ में आ मां सरस्वती विराजमान हो जाती हैं, है ना। ये इसलिए है क्योंकि हमने कभी बेईमानी नहीं की है, एक भी स्टूडेंट के साथ कभी गलत नहीं हुआ RACEVA ACADEMY के साथ।
ये आपके साथ भी होगा, बेहतर होगा, क्योंकि आप मेहनत करके पढ़ रहे हो, कोई घूस दे के आप पास होने नहीं जा रहे हो। दुनिया क्या बोलती है, हमने कहा था ना कि RACEVA ACADEMY एकमात्र यूट्यूब पे ऐसा चैनल है, तुम जितने चैलेंज करोगे उतनी बार हम प्रूफ कर देंगे और उसी दिन प्रूफ कर देंगे। बस मुझे पता चल जाए कि RACEVA ACADEMY को किसी ने छेड़ दिया है, फिर उसकी खैर नहीं। तो खैर इसकी में है कि जो बेस्ट है उसको बेस्ट कहना सीख लो।